जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस समिध जैन YouTube चैनल और दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे है तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस प्रकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वेल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है तो दोस्तो हम देखें कि Play Store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह Self Study Classes एप दिखने बाला है यह Image उसमें डली है यह Icon यह Logo उसमें डला है अब दोस्तो इसको Install करना है यहाँ से आप Install करेंगे तो बहाँ पर आपको Number मांगेगा Gmail Number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप Register करके आँगे बढ़ेंगे तो यह बात को आज हम पढ़ने वाले जितने भी साती हैं सबसे पहले तो भी एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे और इस Season अपना रोज जिनदरंतर इसी तरह नौ बज्य होता है ठीक है नौ बज्य हम इस Season में पड़ते हैं इस Season को दोस्तो हमें बताना है कि अग्ये ने कुल कितने सब्तकों का प्रकासन किया तो आपको चैन करना है चार विकल्प हैं आपके सामने, चार में से आप चेहन करिए, कितने सब्तकों का इन्होंने प्रकासन किया था, वो आपको बताना है, पांच, चार, दो, या फिर, तीन, कितने सब्तकों का इन्होंने प्रकासन किया, प्रश्न किरमांक एक आपके लिए पूछा गया, एक का उ ए आपको चेन करना है चलिए तो कितने सब्तकों का इन्होंने प्रिकासन किया था पांच चार तीन या फिर दो सब्तकों का तो आपने उत्तर बता दिया सर चार सब्तकों का इन्होंने प्रिकासन किया था और आपका उत्तर है बिकल्प नमबर वी वी नमबर आपका सही होगा अग्ये ने कुल चार सब्तकों का प्रकासन किया था सब्तक में दोस्तों साथ कभी होते हैं चारों सब्तक इस प्रकार से हैं तार सब्तक 1943 दूसरा तार सब्तक 1959 ठीक है तीसरा तार सब्तक 1969 और चोथा तार सब्तक 1989 ठीक है इसको आपको याद रखना अब प्रियोग बात की प्रवर्तक का नाम आपको लिखना है प्रियोग बात की प्रवर्तक कौन माने जाती हैं लिखिए जल्दी से कमेंट में प्रियोग बात की जो प्रवर्तक माने जाती हैं वो कौन माने जाती हैं इसका उत्तर आपको बताना है चार विकल्प हैं और दोस अग्ये आपका right answer हो जाएगा बी नम्मर आपका सई हो जाएगा अंगले question की ओर हम बढ़ेंगे अंगला question यहाँ पर प्रियोगबात के प्रवड़ता का अग्ये हैं प्रियोगबात का आरंब सन 1943 हिसमे में सचिद्यान धिरानन बासाइन अग्ये के संपाद कत्व में प्रकास की बताना है कि किस विधा की माने जाती है दोस्तों कमेंट में लिखिए आप सभी समसेर बहादुर सेंद्वारा लिखे दो आप किस विधा की किरती है दो आप किस विधा की किरती है और आपने बिलको सही चैनी किया है कि सर दो आप जो है यह सबसे बड़ी बात तो एह है कि यह समसेर बहादर सही की किरती है और यह किस की है तो एह है दोस्तों यह क्या है एक काब है क्या है काब किस विधा की है तो एक काब विधा की है यानि कि आपका उत्तर D number बिल्कुर शही है D number जो आपने बताया वो बिल्कुर शही आंसर है ठीक है बढ़ जाते हैं अंगले question के ओर अंगला जो प्रशन आपका है दोस्तो वो यहां पर आपको बताना है कि दो आपके बारे में अपने पड़ा कि समसेर बहादूर से हैं किने क्या कहा जाता है दोस्तो कभीयों का कभी कहा जाता है समसेर बहादूर से को कभीयों का कभी और दो आप इनकी काभी की विधा है या इनकी एक रचना है दोस्तों उसको आपको याद रखें न ठीक है जिन भी साथियों ने अभी तक दोस्तों एप डाउनलोड नहीं किया वो एप जरूर डाउनलोड करें और अंगला क्वेस्चन आपके लिए बताना है कि जैसंकर प्रसाथ की किरतियां किस बिकल्प में है बिकल्प में आपको चैन करना है तो किस बिकल्प में है जैसंकर प्रसाथ की किरतियां बताइए नीरजा शांद गीत इस्मिर्थी की रेखाएं पत्के साती जहरना लहर ध्रोप सौमनी सकंद गुपते हैना इन मैसे आप चैन करिए जैसंकर प्रसाथ की किरतियां किस बिकल में हैं जैसंकर प्रसाद की कृतियां यह आपको बताना है और चार का आपका बिल्कुल शाही आंसर हो जाएगा जैसंकर प्रसाद की कृतियां किस विकल्प में हैं उत्तर हो जाएगा जहरना लहर ध्रोप सौमनी और इसकंद गुप्त यानि कि आपका राइट आंसर क्या है बिकल्प नम्मर वी बी नम्मर आपका सही हो जाएगा वी जोनों ने बताया उनका अंसर बिलकोँ सही है ठीक है बी नम्मर आपका सही है और दोस्तो जहरना लहर धुरुप सौमनी जैसंकर प्रसाद द्वारा रचित कृतियां इस प्रकार से हैं इनको भी अपन को पढ़ना ह देखिये जहरना लहर धुरुप सौमनी इसकंद गुप्त ठीक है यह आपको याद रखे ना यह मानी जाती है दोस्तो और बासी वन मेलन प्रेम राज कानन को सो मासू कामाईनी यह सबी रज्जो रचिना हैं यह जैसंकर प्रसाद की हैं ठीक है मचली घर नामक काब संग्र के जो संपादक हैं वो कोण मान जाती हैं यह आपको बताना है कामेडि गुरू प्रशन किरमांग पांच में आप बताइये कि मचली घर नामक काब संग्रे के संग्रे के संपादक कोण हैं प्रश्न किर्मांक अपना पांच है और पांच का बिलको सही आंसर है पुलिसर मचली घर में मचली घर में बिजय देव नाराण साही बिजय देव नाराण साही मचली घर में कहां पर मचली घर में और उत्तरा आपका बी नंबर बिलको सही है मचली घर नामक काब संग्रे के स इनके द्वारा साखी संबाद तुमसे जबकी लच्मी कांद बर्मान अतुकांद तीसरा पक्ष धरंबीर भारती ने अंदायोक कनु प्रिया नामक काब संग्रों की क्या किया दोस्तों शंपादन किया इनका आपको याद रखेंगे अगला क्वेश्चन है तार सब तक काब स संग्रह का प्रकासन कब हुआ प्रश्ण किरमांग 6 1949, 1940, 1942 या फिर 1943 तार सब तक काब संग्रह का प्रकासन कब हुआ बताइए और आपका तार सब तक काब संग्रह आपसे पूछा गया और तार सब तक पूछा गया तो उत्तर चला जाता है 1943 इस भी 1943 यानि कि आपका जो डी नमबर है 1943 वो बिलकुल शही है ठीक है डी आपका राइट अंसर हो जाएगा तार सब्तक का अब संग्रे का प्रकासन 1943 हीसवी में हुआ था और तार सब्तक में साथ कवियों की रचनाय संग्री थें है ना एक अभी कौन थे दोस्तों एक तो अपन ने इसको याद किया था तार सब्तक के कवियों को कैसे याद किया था नैमी मुक्त भारत की पिरभागिरी राम की आग्या से है ना तो नैमी से क्या बनेगा नैमी चंदर जैन मुक्त से क्या बनेगा मुक्ती बोध नैमी मुक्त भारत की तो भारत से क्या बनेगा भारत बूशन अगरबाल है ना पिरभागिरी तो पिरभाकर माचबे गिरी से गिरजा कुमार ठीक है इनको अपन को याद रख लेना राम बिला सर्मा और दोस्तो आग्या से तो अग्ये यह साथ कभी थे जिनकी रचना है दोस्तो तार सब्तक उनी सो तैलिस में प्रकासित हुई थी यानि क ये तार सब्तक के कभी माने जाते हैं कभी कभी कॉस्चन आता है कि निमन मैंसे बताईए कौन सा तार सब्तक का कभी नहीं है तार सब्तक की जब बात होती है दोस्तो तो इसका जो सही नाम होता है तार सब्तक का वो तार सब्तक होता है इसे पहला तार सब्तक नहीं कहा जात ये भी पूछा जाता कि कौन सा नाम सही है तो आपन को नाम सही में जब भी पूछा जाए तो आपन को याद रखेंडे ना कि इसका नामतार सब तक ही है ठीक है। को याद रखेंगे अंगला है गजाननमादाव मुक्ति बोद गजाननमादाव मुक्ति बोद की रचना चांद का मोह टेड़ा में कौनसी कविता संकलित नहीं है चांद का मोह टेड़ा आपको पता है यह गजाननमुक्ति बोद मैंने आपको बताया था कि जब यक्ति की मुक मुक्ती हो जाती है तो इसका मुख ऐसा हो जाता तेड़ा हो जाता बोले मेरे चांद का मौह है तेड़ा हो गया है ना तो मुक्ती हो जाती जब तो मुक्ती हो जाती इसको याद रखना है और गजानर मादव मुक्ती वो चांद का मौह तेड़ा में कौनसी कविता संकलित नह रचना कार तार सब्तक में संबलत नहीं है कि आपको बताना है कि आपको चेन करना है बताईए कौन सा रचनाकार है जो तार सब्तक में शमलित नहीं माना जाता आपको कमेंट में इसका उत्तर लिखना है लिखिए कौन सा रचनाकार नहीं माना जाता तार सब्तक में और यहां पर दोस्तों अपन ने पड़ा था कि सर्राम बिलास सर्मातों हैं तार सब्तक में प्रभाकर माचबे भी तार सब्तक में हैं मुक्ती बोध भी तार सब्तक में हैं लेकिन कौन नहीं है केदारनात अग्रवाल केदारनास तार सब्टक में संभिलित नहीं है यानि कि आपका उत्तर यहाँ चला जाता है बिकल्प नम्मर डी की तरफ और डी नम्मर आपका बिलकुल सही हो जाता है जो बिलकुल सही आप लोगों ने बताया अंगले कॉस्ट्टन की और बढ़ेंगे साथ क्यों यहाँ पर आ जाते हैं तार सब्तक की स्थापना 1943 सीसमी में अग्ये ने किया हैना उतार सब्तक में संकलित कभी राम बिला स्थर्मा अग्ये मुक्तिबोध गिर्जा कुमार मातोर भारत भूशन अग्रवाल प्रभाकर माच बे नेमी चंदर जैन जबकि केदार नासें तार सब्तक के कभी न होकर तरतिय साब्तक के कभी मान जाती है अग्ये द्वारा संपादेट चार सब्तकों में तीन कभित्रियां भी संकलित हैं अब आपको बताना है वो कभित्रिया कोन کونसी संकलित हैं आपको चेन करना है उत्तर क्या हो जाएगा अग्ये द्वारा संपादेट चार सब्तकों में तीन कभित्रियां भी संकलित हैं वो क viewingकॉन सी संपादे चार तारसब्तों में जो कवित्रियां संब्लेत हैं वो कौन कोईसी है बताइए और यहां पर आपका राइट आंसर है एक तु सकुंतला मातुर है हरी भबानी सकुं करे हैना दूसरे तारसब्तक से संब्धथ हैं सकुंतला मातुर समब्द है अब एक question ऐसा भी आता है इनकल चला जाता है और उत्तर चला जाता है बिकल्प नमब ठीक है अब यहां पर अंगला question आपको बताना है कि कौन तार सब्तक में सामल नहीं है तार सब्तक में सामल कौन नहीं है एब बताईए आप लोग अग्गे शमसेर मुक्ति बोद या फिर नियमी चन्दर जैन यानि कि 10 का अंसर इन में से कौन तार सब्तक में सामिल नहीं है कौन नहीं है तार सब्तक में तार सब्तक यानि कि दोस्तों ये बो है कि क्या है ठीक है इसको याद रख लेना इन में से कौन तार सब्तक में सामिल नहीं ये आपसे पूछा गया उत्तर चला जाता है समसेर समसेर बहादुर ये तारसब तक में सामेल नहीं थे एक क्वेस्चन हमेशा पूछा जाता है मैंने कई बार आपको ट्रेक बताया कि अगर पिर्थम तारसब तक को याद करना तो ये ट्रेक याद कर लेना नयमी मोक्त भारत की प्रभागिरी राम की आग्या से अगर दोस्तों आपको क्या करना है अगर आपको याद करना है क्या सेकंड यानि कि दूसरे तारसब तक का य बम संपादन किया इनको याद रखेंगे ठीक है अंगले question की ओर हम बढ़ते हैं दोस्तों अंगला question आपको बताना है कि प्रियोग बात को सरबाद किस ने किया यह आपको बताना है बताईए चेहन करिये इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा वो आपको बताना है प्रियोग बात को शरबाद किस ने प्रभावित किया यह आपको उत्तर बताना है और उत्तर आपका यहाँ पर right answer मार्कस बाद ने अस्तित बाद ने प्रिगति बाद ने या फिर छाया बाद ने प्रियोग बाद प्रियोग बाद जो दोस्तों 1943 में start होता है है ना और प्रियोग बाद सब से पहले प्रियोग बाद सब्दिका जो प्रियोग किया था वो नंद दुलारे बाच पही ने किया था ये भी पता है आपको है ना और प्रियोग बाद को सरबाद एक प्रभावित किया तो वो किसने किया अस्तित बाद ने एक कई बार एकजाम में पूछा गया है ना एकजा प्रियोगबाद को यह आपको बता होगा और दोस्तों अस्तित्त बाद ने प्रियोगबाद को सरबादिक प्रभावित किया प्रियोगबाद ने इस आयत में पहली बार ब्यक्तित्त अस्मिता निजी ब्यक्तित और निच्ता को बहुत महतु दिया इसमें च्छन को महतु दे आप फेंटसी के बारे में फेंटसी बोलते ना आपन फेंटसी फेंटसी के बारे में आपको बताना है दोस्तों फेंटसी के बारे में आप बताईए इसमें से इस चार विकल्प हैं हमारे सामने कि फेंटसी के बारे में कौन सा बकतब शही नहीं है बताईए फेंटसी के बार अती रजना पूर्ण बरनन के लिए होता है या फिर दोस्तो फैंटसी का प्रियोग एक समानांतर संसार के निर्मार के लिए होता है या फिर फैंटसी का प्रियोग सत्त निरूपण के लिए होता है अपन बोलते ना कि सर फैंटसी के बारे में बक्तब सही नहीं है पूछा त यानि कि ये कैसा है ये सही नहीं है एक अथन सही नहीं है यानि कि आपका जो एक नमबर है वो बिल्कुश सही होगा फैंतसी का प्रियोग या थार्त स्रश्टी के निसेत के लिए होता एह बक्तब ये सही नहीं है जबकि फैंतसी के बारे में सही बक्तब फैंतसी का यहांँ पर आओ थोड़ा सा कैसे आपको उत्तर पहचानना है इस परकार के जब question आते है तो इसको एक बार देखना है चारों बिकलप आपको देखना है कि देखो fantasy का प्रियोग अती रंजना पूर बरणन के लिए होता है fantasy का प्रियोग एक समान आंतर संसार के लिए होता है ह तो आपको ए बिकल्प सही लग रहा, सत्तिन रूपन, शमानांतर, अतीरंजनापूर्ण, जब आपको ए बिकल्प, तीन बिकल्प लगबग सही लग रहे हैं, एक समाल लग रहे हैं, है ना, तो आपको चौते बिकल्प की और ध्यान देनी चाहिए, कि दोस्तों एथार्थ स् प्रोजेक्ट वो कर रहे हैं फोर्स कर रहे हैं है ना तो दोस्तो च्वता विकल पपन को अपने आप मिल जाता है कि यह निस्चे थी जब तीन एक समर्तन में है तो यह च्वता ही गलत होगा ठीक है इस प्रकार के क्योश्चनों को इस प्रकार आपको पहचानना है अगर ऐसे पहचानोगे तो आप कभी गलत नहीं करके आओगे है ना अब यहाँ पर आते मुक्ति वोत की किस प्रकार को पृति बंदित हैं किस पुस्तक को पृति बंदित किया गया प्रशने किरमांग 13 तेरा का अंसर आपको बताना है कि मुक्ति वोत की किस पुस्तक को पृति बंदित किया गया था बिपात्र को एक साहितिक की डायरी को या फिर चांद का मुह टेडा या भारत इतिहास और संस्कृति को प्रश्न किरमा 13 मुक्ति वोत की किस पुस्तक को पृति बंदित किया गया था यह बताईए और उत्तर बिल्कुल क्या सही हो जाएगा मुक्ति बोत की किस पुस्तक को पृति बंदित किया गया अपन ने पढ़ा था कि सोजे बतन दोस्तों सोजे बतन जो कहानी थी वो किसकी थी प्रहम चंद जी की इसको क्या कर दिया गया था सोजे बतन इस रचना को इस रचना को जब्त कर दिया गया था चिंगारी दोस्तो एक बेचन सरमा उग्र की उग्र की चिंगारी को जब्त कर दिया गया था है ना उसको भी पृति बंदित कर दिया गया था जो दोस्तो मद्य प्रदेश सरकार द्वारा किसे पृति बंदित कर दी गई थी किसे भारत इतियास और संस्कृति को पृति बंदित कर दिया गया था मुक्तिबोद की पुस्तक भारत इतियास और संस्किर्टी को प्रती बंदित किया गया था उलेकनी है कि मद्ध्रदेश आसन द्वारा भद्रता नैतिक था की बृद्ध ठहराई गई इस पुस्तक पर मद्ध्रदेश नियालाय ने मकदमा चला था जिसका नरनाय या इसके दस आपती जनक अंसों को हटा कर इसे पुनाय प्रकासित किया जा सकता है इस पुस्तक की भूमक्या में मुक्ति बोद ने लिकाए किया इतियास की पुस्तक नहीं है इस अर्थ में की सामनता इतियास में राजाओ युद्दों राजनेते को लट फेरों का जैसा विवरण रहता है बैसा इसमें नहीं है युद्दों राजबंसों की विवरण में ना टक कर मैंने अपने समाज और संस्कृति के विकास पत परंकित किया है इस परकार से तो मुक्ति बोत की दोस्तों इह रचना इस को याद रखे न भारत इतिहास और संस्कृती इसे को अपन को याद स्नम्दते हैं तो किसे सम्द्त हैं बताईइ decisions प्राश्न किरमांग चउदा प्रियम बाद निम्न मेंसे किस कविता से संबंदे थे ये आपको याद रख लिए और उत्तर क्या हो जाएगा उत्तर क्या हुजएगा? उत्तर हुजएगा असाद्ध बीना तोस्तो कितनी नाओं में कितनी बार आगन के पारदवार इंदर धनों से रोंदे हुए इनको याद रखेना है और कितनी नाव में कितनी बार के लिए ने कुछ पुरुसकार भी मिला है वो आप लोग बताते हैं बताइए कितनी नाव में कितनी बार के लिए कौन सा पुरुसकार मिला है प्रियोग अपने आप में इस्ट नहीं है बरन बहसादन है एक अतन किस बाद से सम्मंदित है बताइए सबी लोग लाइक जरू कर देना और दोस्तो जिन भी साथ क्यों ने अभी तक एप डाउनलोड नहीं किया है ना तो प्ले स्टोर में आप सर्च कर लेना प्ले स्टोर मे उत्तर चला जाता है प्रियोग बाद से किस सम्मंदित है प्रियोग बाद से सम्मंदित है और डी नम्मर आपका बिलको सही है डी सही है उक्त कतन प्रियोग बाद से सम्मंदित है और ये कतन अग्ये जी का अग्ये जी ने कहा था दोस्तो और अगर ये कभी क्वेश्चन आ दूसरा तारसब्तक की भूमिका में इन्होंने लिखा था कि प्रियोग बात का आरम सन 1943 में सचिदान अंदिरानन बासान अग्ये के संपात कत्व में प्रकासे तारसब्तक से माना जाता है और तारसब्तक में साथ कभी संगरित थे अंगला कोश्चन है एक दूसरे से भिन्न भिन्न नई बिचारों इवं रचना से अलियों के जो साथ कभी प्रियोग बात के कभी के रूप में प्रिसिद्ध हुए उनकी कभीताओं के संगरह का सही नाम क्या था लो बताइए सही नाम क्या था इतना सरल कोश्चन आपका उत्तर हो जाएगा तो क्या हो जाएगा बिल्कुल बिरोधी भी थे और प्रिवर्तक भी ये थे ये प्रियोग बाद जो नाम दिया था नंद दुलारी बाच्पे इन उसके बिरोधी थे प्रियोग बाद के काई के प्रियोग बाद के उन्होंने कहा था कि ये प्रियोग का कोई बाद नहीं है प्रियोग बाद प्रियोग का कोई बाद नहीं है है ना और दोस्तो इसका उत्तर आपका डी नम्मर सही है तार सब्तक है ना एक दूसरे यहां आपन पुछा जाता है कि महादेवी वर्मा किस बाद से संबन देते हैं किस काल से संबन देते हैं तो आप बताते हो छाया बात से संबन देते हैं महादेवी बर्मा लेकिन दूसरा क्वेश्चन अगर आप से पूछा जाएगा कि छाया बात का सबसे जादा बिरोध किस ने किया तो आपका पूछे जाते हैं क्यों पूछे जाते हैं क्योंकि ये कंफ्यूजन वाले होते हैं अब ये कोई नहीं सोचेगा जिसको नहीं पता वो ये नहीं सोचेगा यार जो व्यक्ति प्रियोगबाद का प्रवर्तक है वो प्रियोगबाद का बिरोध क्यों करेगा जो कवित्री चाहावाद का बिरोध क्यों करेगा है ना तो इस परकार से दोस्तों क्टीग आते ये कन्फ्यूज़न बाले आते ठीक है तो प्रियोग बाद का जन में चाहावाद और जिस काल, तो आपको पता है कि प्रियोग बात का जन्म चायाबाद और प्रेगति बाद चायाबाद और प्रेगति बाद की रूणियों के ब्रोध प्रति के लिया सवरूप हुआ था यहनि कि आपका उत्तरस्थी नंबर, अब आपसे कभी कभी question आता है कि प्रगति बाद किस से प्रभावित है तो अपन ने पढ़ाता कि सर ए मार्क्स बास्ते प्रभावित है मार्क्स बास्ते प्रभावित माना जाता है आप से कहा जाता है कि राजनीती के छेतर में जो सामवाद है राजनीती के छेतर में जो सामवाद है साहित के छेतर में वो प्रगती बाद है है ना तो याद रखे ना प्रियोगबाद का जन्व छायाबाद और प्रगती बाद की रूणियों से माना जाता है इसको याद रखे ना दोस्तों ये कालकंड है 1918 से 36 से लेकर कि क्या माना जाता है छायाबाद 36 से 43 माना जाता है प्रिगती बाद तो 43 से दोस्तों के माना जाता है कौन सा प्रियोग बाद इसको अपन याद रखेंगे भवानी प्रसाद मिस्तर की कविताएं किस सब तक में हैं भवानी प्रसाद मिस्तर की आपको चैन करना है किस सब तक में हैं दूसरे सबतर्ग तीसरे सबतक या फिर चौत्झे सबतक मैं मान जाती है और पहले सबतक दूसरे चौत्धे या पिर तीसरे में कमेंट करके जल्दी से आपको लिखना है वीडियो को एक बार लाइक जरू कर देना है और भवानी प्रसाद मिस्त्र की कविताओं की अगर बात हो रही है तो बोले सर अपन ने पढ़ा था इनको याद करना है तार सब तक से एक क्वेश्चन आता है हमेशा है ना हमेशा आता है इसलिए दोस्तों अपन ने पढ़ा है कि सर हरी भवानी सकुन करे सेरे नरे यानि कि हरी भवानी हरी भवानी और हरी भी हैं और भवानी है इसलिए दो दो हैं दो भगवान हैं तो तार सब तक भी कौन होगा दुतिये होगा हरी भवानी तो हरी ही भी हैं भवानी भी हैं मतलब दो हैं तो दुतिय तारसब तक से सम्मन देत होंगे कौन भवानी तो भवानी यानि की दो नमबर आपका बिलको सही है भवानी पर साथ मिस्रिक की कविताएं दूसरे तारसब तक में संग्रीत हुई और दूसरा तारसब त है ना या फिर सिलापंक चमकीले छाया मत चूना या बुनी हुई रस्सी कौन सी काबिकर्ती गिर्जा कुमार मातुर की नहीं है ये आंसर आपको चेन करना है उत्तर आपका क्या हो जाएगा उत्तर आपका उन्नीस का बताना है कि कौन सी काबिकर्ती गिर्जा कुमार मातुर क नहीं है और नहीं है पूचा है तो नास और निर्मार तो है चला पंक चमकीले है छाया मत छूना एबी है लेकिन कौन सी नहीं है बुनी हुई रसी है ना बुनी हुई रसी इसको आपको याद रख रहे ना है और दोस्तों कि डी नम्मर आपका डी नम्मर बिल्कुँ सही है ब अक्सी रहे बर्तमान इस सारी की सारी रचनाय गिर्जा कुमार मातुर की हैं अंगला क्वेश्चन है धरमबीर भारती की काविकृति कनू प्रिया में किसका वर्णन हैं दोस्तों अपनने कभी प्रिया एक रचना पड़ा है कभी प्रिया की रचनाकार कौन मान जाते हैं गोर का वर्नन है तो उत्तर चलाता राधा के नवीन रूप राधा के नवीन रूप का वर्नन है यानि कि यह नम्मर आपका उत्तर हो जाएगा यह नम्मर सही हो जाएगा यह राइट अंसर हो जाएगा धरमबीर भारती की काविकृति कनू प्रिया में राधा के नवीन रूप क की बिना अंधा योग है ना धरम कानों को प्रिये लगता है तो कनू प्रिया साथ गीत में साथ गीत गाते हैं हम धरम के साथ गीत गाते हैं तो धरम से यात कर लेना बोले धरम की सरण में लोहा कितना भी गरम हो ठंडा हो जाता तो धरम बीर भारती अंधा योग हो जाएगा अगर धरम नहीं होगा तो है ना तो अंधा है योग धरम के बिना तो अंधा योग धरम बीर भा तो किस ने किया था ये बताना केदार नासे ने अग्ये जगदीश गुपतिया गिर्जा कुमार माथुर ने बताइए चैन करिए प्रश्न किरमांग 21 का अंसर आपको चैन करना है किस ने साथ नए कभियों को लेकर 1943 में तार सब तक नामा के काब संगरे प्रिकास कित किया था तो वो है दोस्तो B नमबर B आपका बिलकुँ सही हो जाएगा अग्ये आपका राई टांसर हो जाएगा अग्ये ने किया था और B आपका सही है सचिदा अनंद हिरा नंद बासा इन अग्गे ने 7 नए कभीयों को लेकर 1943 में तार सब्धक नामा के कवब संगरे प्रकासित किया और अग्गे जी ने इन कभीयों को राहों का अनवेसी कहा एक कोस्च्छन भी आता है कि तार सब्धक के कभीयों को क्या कहा जाता है तो इन्हें कहाजाता है राँं का अन्वेसी है ना। ग्जे जी ने 1931 में दूसरा तार सब्तक 89 में 30, 69 में 30 और 89 में 84 हुथ है तो इस पर कारची कुल मिलाके कितने तार सब्तकों का प्रकासन हुआ चार तार सब्तकों का ठीके चार तार सब्तक आप याद रखेंगे यहां पर असाद बीना कविता की रचनाकार का नाम आपको बताना है असाद बीना कविता की रचनाकार कौन है बताइए धरमबीर भारती हैं किदारना अतगरवाल भवानी प्रसाद मिस्त्र या फिर सचिद असाद बीना कविता की रचनाकार कौन माने जाते हैं उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्ण किरमांक 22 का आंसर क्या हो जाएगा आपका असाद बीना कविता की रिचनाकार का नाम और उत्तर चला जाता है सचिदानन्द हीरानन्द वासाइन अग्ये और डी नमबर आपका बिल्कु सही है ठीके असाद बीना कविता की रिचनाकार सचिदानन्द हीरानन वासाइन अग्ये है इनकी अन्नकविता है कलगी बाजरे की हैना साप नदी के दीप हरी घास पर छणबर जितना तुमारा सच है ठीक है सब्द और सत्त दीप अकेला सौन मशली कमल के फूल सत्पुडा के जंगल हैना इनको आपको याद रख लेना है दोस्तो और बानी की दीनता और गीत फरोस इ भवानी परसाद मिस्ति की रचना है सत्पुडा के जंगलादी ठीक है हमें प्रियोग बादी कहना उतना ही सार्थक या नर्थक है जितना हमें कविता बादी कहना हैना उक्त कतन किसका है उक्त कतन आपको बताना इकतन किसका है ये कतन आपको चैन करना है जल्दी से चैन कर इक अतन किसका माना जाता है हमें प्रियोगबादी कहना उतना ही सार्थक या फिर निरर्थक है बताइए इसका सही क्या उत्तर हो जाएगा हमें प्रियोगबादी कहना उतना ही सार्थक या निरर्थक है इस प्रस्ण को आपको बताना है और उत्तर चला जाता सचिदानंद हीरानंद बास्ताइन अग्गे की तरफ और ए नम्मर आपका सही है हमें प्रियोग बादी कहना उतना ही सार तक या नर तक है ये राइट अंसर हो जाएगा अंगला कॉस्चन आपको बताना है यहाँ पर कभिता मैं कहने की आदत नहीं पर कह दूँ बर्तमान समाज में मैं चल नहीं सकता पूझी से जुड़ा हुआ हिर्दय बदल नहीं सकता य पंक्तिया किस कभी की मानी जाती है यह बताइए सबी का अंसर क्या हो जाएगा 24 का अंसर और दोस्तों यह जो पंक्ति है यह पंक्ति मानी जाती है यह ना किसकी मानी जाती है मुक्ति बोध की मुक्ति बोध यानि आपका बी नमबर मुक्ति बोध बिलकु सही है वो परियो पंक्ती प्रियोग बादी कभी मुक्ती बोत की है और इनके द्वारा रचेत एक अन्न पंक्ती है दोस्तों अभी व्यक्ती के सारे खत्रे उठाने ही होंगे तोड़ने होंगे मट और गड़ सभी ये उक्ती भी दोस्तों मुक्ती बोत की कई बार पूछी गई है ठीक है कौनस कौन सा काब संग्राय सचिदा अनंद हीरा नन बास्सायन अग्ये का नहीं है। तो वो कौन सा नहीं है। अग्ये की आपको पढ़ना है। फिर अंगले कौस्चन की और बढ़ेंगे हम अंगला कौस्चन आपको बताना है कि कुमर नारण का काब संग्राय है तो कौन सा है। ये आपको चैन करना है। चैन करिए सबी लोग वीडियो को लाइक जरू करते रहिए और जिन भी सात्यों ने अभी तक एप डाउनलोड नहीं किया। इसका बड़िया मौका है पंजाब मास्टर के अडर बालों के लिए जूनियर टेट एकजाम बालों के लिए दोस्तो संपूर्ण कोर्स आपके लिए उपलब्द है प्लस टिर्की वीडियो हैना प्लस टेस्ट प्लस बिस्तरे तद्यान व्याकरण और दोस्तो लाइप किला पूरा बैलेड रहेगा एक कोर्स सौरॉप पे मैने भी आपको इस कोर्स में नहीं लग रहे है ना तो आप दोस्तो इस कोर्स को एड़िसर ले सकते हैं अपनी तयारी कर सकते हैं और हासिये का गबा है क्यानी कि डी नमबर कि तरफ आपका उत्तर चला जाता है ठीक है अंग चक्रवियू आत्म जई परिवेस हम हम तुम है ना कोई दूसरा नहीं इन दिनों बाजस्तरवा के बहाने हासिये का गबा है कि कुमर नारान की हैं दोस्तों है ना अब यह याद रखे ना यह आत्म जई कई बार पूचा गया यह बाजस्तरवा के बहाने कई बार पूचा गय चक्रवीव भी पूची गई इन रचनाओं को इन काब संग्रहों को याद रखना है बिजय देव नाराण साही की बात करें तो साखी मचली घर संबाद तुम से ये भी आपको याद रखना मचली घर कई बार पूचा गया नरेश महता बन पांखी सुनो बोलने दो चील को मेरा समर पे ते कांत है ना चैत्या उत्सवा संसय की एक रात है ना नरेश महता महा प्रस्थान प्रबाद पर्ब सबरी आख्या प्रातना प्रोस इन में से सबसे ज्यादा जो पूची गई बो बोलने दो चील को ये भी पूची गई है ना और दोस्तो संसय की रात कई बार इसनी इनकी रचना पूची गई और बन पांखी सुनो ये रचना भी नरेश महता की कई बार पूची गई ठीक है इसको आपको याद रख लेना है इसको दोस्तो उत्तर करना है ठीक है अब यह पर देखो गिर्जा कुमार मातर, मंजीर, नास और निर्माण, धूप के धान, सिलापंक, चमकीडे है ना दोस्तों इनको आपको बताना है कि ये गिर्जा कुमार की रचना माने जाती है ठीक है अंगला क्वेश्चन आपको बताना है उत्तर क्या हुआ प्रशन किर्मांग 27 और इनमे से कौन सी रचना धरमबीर भारती की नहीं है तो आपने पढ़ा था अंधायोग आपकी रचना है ठीक है चंडा लोहा आपकी रचना है ये भी आपको याद रख्टीना है और दोस्तों कनूपरिया ये भी आपकी रचना है लेकिन हरी घास पर चंडा लोहा अंधायोग कनूपरिया साथ गीत बर्स तारी की सारी जो रचना है ये धरम भी भारती की माने जाती है जबकि भगन दूत चिन्ता अरी घास पर चंडा बीर हैना बाबरा अहेरी इत्तलम इंद्र धनवस रौन्दे हुए थे ठीक है ये सारी की सारी जो रचना हैं दोस्तों आंगन की पारदवार ठीक है कितनी नावों में कितनी बार ये सभी रचना है सागर मुद्रा ठीक है ये पूछी जाती है और ये अग्गे जी की है सचिदा अनंद है ना हीरा अनंद बास्ताइन अग्गे अंगला कोस्चन आपके लिए है कि 1921 प्रकासित दूसरा सर्तक में कौनसी कवित्री सामिल थी कौनसी कवित्री सामिल थी अमरता भारती कीरती चोधरी शकुंतला मातोर या फिर शुमन राजे प्रकासित दूसरा सब्तक में कौनसी कवित्री सामिल थी ये आपको बताना है कि आपका राइट अंसर हो जाएगा सकुंतला मात क्षिए नम्बर और ईकश सब्द्ध करें सबंपकर 202 साथ कभीयों को सामिल किया गया और दूसरे सब्दक कमें संक्लित को भी हैं समसीर बहादूर सें भवानी प्रसाद मिस्र शकुंतला मातौल हरी नारण ब्यास नरेस महता धरंबीर भारती ये माने जाती हैं और रगवीर सहाई की कृतियों का प्रकासन बर्स के अनुसार सही अनुकरम बताना है तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज इनको देख लेत हसो हसो जल्दी हसो लोग भूल गए हैं कुछ पते कुछ चिठिया एक समयता अब दोस्तों आपको पता होगा कि रगवीर सहाई की रचना सबसे ज़्यादा पूछी जाती है आत्मात्या के विरुद्ध रगवीर सहाई है ना फिर यहाँ पर पूछी जाती है ठीक है यह आ आप से पूछी जाती कि रचना किसकी है रगवीर सहाई की रचना है वो प्रस्ण है घोर अहमनेस्ट व्यक्तिबाद किस काबधारा की प्रविड़ती है घोर अहमनेस्ट बताईए चार विकल्फ हैं घोर अहमनेस्ट आपको बताना है कि घोर अहमनेस्ट व्यक्तिबाद कि काबधारा की विसेष्टा है दो सेकंड आपको दिये जाते हैं देखते हैं सबसे पहले आंसर कौन बताता है बताइए बढ़िया प्रशन है दोस्तों आपके लिए और इसी प्रकार से 9 बजे अपनी एक अक्षा चलती है और हम दोस्तों इसमें पढ़ते हैं बढ़िया तरीक प्रियोग बाद घोर एहमनेस्ट ब्यक्ति बाद प्रियोग बाद की विशेष्टा है यानि शी आपका बिलकुँ सही है आधर्स के स्थान पर या थार्त में नहित ब्यंग और बिद्रूप को प्रियोग बाद अधिक प्रिगट करता है इसको याद रखेंगे अंगला स्थान के रचन करना है दो चैन करता है भी आपको बताना है तोर चैन करिये उत्तलम थंदा लोहा जल्दी से बताईए चार विकल्प आपको कूट भी दिये हैं दोस्तों और इस कूट के माध्यम से ही आपको चैन करना है कि शही उत्तर आपका क्या हो जाएगा राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा तो आपने चैन किया है बिकल्प नम्मर काई को डी को इत्तलम आप दोस्तों आपको पता है कि जो इत्तलम के रचनाकार है वो कौन है अग्ये ठंडा लोहा किसकी रचना है धरमबीर भारती की गीत फरोष की रचनाकार कौन है नरेश महता संसाई की एक रात ये नरेश महता की तो इतलम की रेचनाकार कौन है अग्गे जी ठंडा लोः किसकी रेचना है तो धरम बीर भारती गीत परोस की रेचनाकार कौन है भवानी परसाद मिस्त्र संसाइखी एक रात नरेश महता को आपको यात और अगला इसक्रिन पर आपको दिया जाता है अंधेरे में कभिता किस ने लिखी अंधेरे में कभिता किस ने लिखी एक अप्रेल से दोस्तों मॉडल पेपर लांच होने वाले हैं मॉडल पेपर आपके लिए टीजीटी पीजीटी के लिए model paper model paper lunch होने वाला है तो जिन भी सातियों को model paper दोस्तो model paper में एड़ी से लेना है वो model paper में ले सकते हैं ठीक है अब आपको चैन करना अंधेरे में कभिता किस ने लिखी है मुक्ती बोद ने नागर जुन त्रिलो चैन या फिर धूमिल बोले सर अंधेरे में क्या हो जाती है अपने पड़ा है कि आपको अंधेरे में अगर बंद कर दिया जाए दो तीन दिन तो बोले सर ऐसा मत करने नहीं तो क्या हो जाएगी मुक्ती हो जाएगी मुक्ती है ना तो यहां पर आपका बिलकोश है मुक्ती बोध यानि कि आपका जो ए नमबर है वो बिलको राइट आंसर है अंधेरे में मुक्ती बोध अंधेरे में कविता मुक्ती बोध द्वारा लिखी गई और इस कविता में आधुनिक कौन है कुवानो नदी का बसंग्रह की रचनाकार कौन है कुवानो नदी कुवानो नदी और मैंने कई बार आपको बताया है कुवा और नदी कुवा और नदी का क्या करना है बुलिसर कुवा का नदी कुवा और नदी का क्या करना है शर्वे करना है सर्वे ठीक है तो कुवा कुभानो नदी काभ संग्रह की रिचनाकार प्रश्न किरमा का अपका 33 है और 33 में आपका जो बिल्कुँ सही आंसर हो जाएगा की कुआन नदी का विसंग्रह की जो रिचनाकार है और रिचनाकार है सरवेश्चुर्दयाल शक्सेना शर्वे सुर्दयाल शक्सेना यानि कि आपका उत्तर चला जाएगा डी की तरफ कुवा और नदी का क्या करना है कुवा और नदी का हमें करना है सर्वे तो सर्वे सुर्दयाल शक्सेना और उत्तर हो जाता है बिकल्प नम्मर दी डी नम्मर आपका बिलकू साहिए उंगला क्वेस्चन हमें पढ़ना है दोस्तों यहाँ पर आते हैं क्वानो नदी के बारे में हम देखते हैं कि क्वानो नदी के रचनाकार तो सर्वेश्व प्ल्ट दयाल सकते नहीं यह भी आपको पता है तो याद रखने ना दोस्तों बास का पुल एक सूनी नाव जंगल का दर्द संसस से सडक तक है ना एधूमिल की परसिद रचनाय माने जाती हैं चक्रवियू आत्मजाई आमने सामने कुमर नारान की रचना माने जाती हैं तो यहाँ पर आपको प्रियोग बादी कभियों की रचनाय बताना है किस सब्तक में संग्रित हुई ऐसा अगर कॉस्चन आपसे पूचा जाए तो आपको यह चीज याद रखनी है कि जो प्रियोग बादी कभियों की रचनाय है कि किस सब्तक में हुई तो वो हुई तार सब्तक में तार सब्तक यानि कि आपका एक नम्मर बि कासन से माना जाता है है ना तार सब तक के कभी कौन थे दोस्तों नयमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आग्या से तो नयमी से बनेगा नयमी चंदर जैन हैना गजान नमादाव मुक्ती बोध भारत भूशन अगरबाल गिर्जा कुमार मातोर अग्ये राम बिलास सर्मा प्रिभाकर माचबे, प्रियोगवादी कविता में प्रियोग करने में ये विश्वास करते थे तो इसको याद रखे ना दोस्तों कि फे माने जाते हैं तार सब तक के कभी ठीक है अगला क्वेशन राष्ट गीत में भला कौन भाय भारत भाग बिधाता है फटा सुतन्ना पहने जिसका गुन हर चरना गाता है 35, 35 में आपको चैन करना है ये 35 का अंसर क्या हो जाएगा 35 में आपने चैन किया कि ये जो पंक्तियां है इन पंक्तियों के जो रचनाकार है वो रचनाकार कौन है प्रश्ण किरमांग 35 और 35 में आपका बिल्कुल शही आंसर हो जाएगा रगवीर सहाए कौन है रगवीर सहाए राष्ट गीत में भला भाय भाग बिधाता है और फटा सुतन्ना पहने जिसका गुन हर चरना गाता है रगवीर सहाए क्यानि कि आपका एक नंबर जो है वो बिल्कुल शही है ये नंबर आपका राइट आंसर होपर पंक्यों के रचना का रगवीर सहाए जी है रगवीर सहाए सरवेशुर दैयर शक्सेना किदार नास से है हैना दोस्तो इनको याद रखेंगे अंगला यहाँ पर हम देखते हैं दोस्तो आपको यहाँ पर सुमेलित करना है अरी ओ करुना प्रभामय दूप के धान खुसबू के सलाले एक चांद का मोहिट टेड़ा बताइए चांद का मोहिट टेड़ा ये रचना किसकी है खुसबू के सलाले के रचना किसकी है और दोस्तो आपको बताना अरी ओ करुना प्रभामय ये रचना किसकी है चार विकल्प हैं चार में से आपको चैन करना है और राइट आंसर आपको पता है क्या हो जाएगा अरी ओ करुणा प्रिभा मैं की रचना ये तो दोस्तों किसकी है अग्ये जी की है ना अग्ये जी की यानि की आपका दोस्तों नंबर जो हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा गुली सर धूप के धान धूप के धान गिरजा कुमार मातर धूप में धान गिर जाती है धूप में धान तो गिर्जा तो गिर्जा कुमार मातोर कुस्वू के सिलालेक की रचनाकार कौन है तो वो लिभाबानी प्रसाद मिस्त्र है ना और चांद का मुहिट्रीडा मुक्ति बोध यानि कि आपका उत्तर चला जाता है दोस्तों डी की तरफ डी नमबर आपका बिलकु सही है यह हाँ पर हम देखते हैं उप्रोक्त करतियां प्रियोगबादी कभियों की हैं अरी यो करुणा प्रभा मैं सचिदानन धिरनन वाससाइन अग्ये की हैना उनकी अन्यकाब करतियां हरी घास पर चड़वर ठीक है और आंगन के पारदवार कितनी नाव में कितनी बार शागर महाब्रक्ष के नीचे क्योंकि मैं उसे जानता हूं बावर आहेरी इंद्र धनो स्रौंदे हुए थे खुसबू के सिलालेग भवानी प्रसाद मिस्री की रचना है उनकी अन्यकाब करतियां दोस्तों और भी अपन पढ़ेंगे ठीक है अब दोस्तों यहाँ पर अंगला जो के प्रियोकता हैं तो कौन हैं बताइए संब्यदनात्मक ज्यान और जानात्मक संब्यदन सूत्र के प्रियोकता कौन हैं रमेश कुंतल मेग विजय देव नारान साही गजान अनमादव मुक्तिबोद या फिर मनुहर स्याम जोसी 37 का अंसर भी है बी बिलकुल दी बता दिया क्या मैंने हाँ ए बी नमबर है बी नमबर सही है बिलकुल शही बी नमबर सही है है ना अरियो करोणा प्रभा मैं दूप के धान कुषबू के सलालेक बिलक। बोध very good बी नम्मर सही है यहाँ पर देखते है आगे बाला question इसको देखते हैं very good यहाँ पर आ जाती है संभीद नात्मक ज्यान और ज्यान आत्मक संभीद अंसूत्र के प्रियोक्ता है तो कौन है 37 का answer चेन करना है और 37 का answer आपको बताना है यहाँ पर संबेदनात्मक ज्यान और ज्यानात्मक संबेदन सूत्र के जो प्रियोकता माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं तो उत्तर क्या हो जाएगा 37 और 37 का आंसर आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा उत्तर आपका बिल्कुट सही हो जाएगा यहाँ पर आपका उ राइट अंसर है प्रिया जैंत जी बी नम्मर मिलकोश रही है यहाँ पर देखो संबेदनात्मक ज्यान तथा ज्यानात्मक संबेदन सूत्र के प्रियोकता गजान अनमाधाओ मुक्तिवोध हैं इसको याद रखे ना ठीक है अंधेरे में क्या हो जाएगी मुक्ति ब्रह्मरा हैना यह मुक्तिवोध की रचना जांद का मोई तेड़ा यह भी आपको याद रखे ना और दोस्तों अंगला आपके लिए क्वस्चन दे दिया गया कि रूपांबरा की लेखा कौन है रूपांबरा बताना है किसकी रचनकार कौन है लाल झार भीकल्प अल्येै ढगये हैन उत्तर क्या है 38 का आंसर आपको चैन करना है 38 का उत्तर आपको बताना है रूपामबरा की रचना कार कौन है रूपाम्बरा एक किलास रोज नौ बजे चलती है इसके पहले एक आठ बजे किलास भी आती है दोस्तों और रूपाम्बरा किसकी रचना है कि आपको बताना है तो 38 में आपका उत्तर चला जाता है अग्गे की तरफ अग्गे यानि कि आपका ए नमबर जो है वो बिलको शाह है रूपाम्बरा किसकी रचना है अग्गे की ए नमबर राइट अंसर अंधा योग के लेखा कौन है अंधा योग के लेखा कौन है अंधा योग मैंने कई बार आपको बताया है अंधा योग के बारे में कि दोस्तों अंधा है योग किसके बिना किसके बिना अंधा है बताईए 39 का अंसर आप बताएंगे और दूसरों यहाँ पर अपने देखा कि रुपामरा अग्जे जी की रचना माने जाती है है ना और यहाँ पर आपने देखा अंगन के पारदवार इतलम और भगन दूत यह भी रचना किसकी है यह भी अग्जे की है लेकिन आपसे इलको सही है जिन भी सात्यों को एड़ मिर भारती की रचना है यह एक गीती नाट है जो महावारत के अंतिम दिन की चित्र को प्रस्तुत करता है यहना कभी बड़े ही कौसल के साथ उस काल की घटना को आज की मानसिक्ता से जोड़ा है ओ धरम भी भारती की रचनाओं की कनु प्रिया सपना अभी भी है ना इनको याद रखना है अंगला कोस्चन आप से पूछा जाता है कि गिर्जा कुमार मातुर की किर्टी नहीं है तो कौन ची नहीं है नास और निर्मार दूप के धान प्रतिवी कल पे बताईए हाँ जूनिया टेट के लिए है रिंकिया दाओ जी बिलकुल कौन गिर्जा कुमार मातुर की किर्टी नहीं है जूनिया टेट हिंदी के लिए गिर्जा कुमार मातुर की किर्टी नहीं है तो कौन सी नहीं है चार बिकल्प हैं एक बिकल्प आपको नहीं दिख रहा तो नीचे बिकल्प दिया है चांद का मोह टेड़ा नीचे बिकल्ब दिया है चांद का मोह टेड़ा है ना तो आपको इतना तो पता है कि सर गिर्जा कुमार मातुर की नास और नर्मान है प्रतिवी कल्प है धूप के धान भी है लेकिन चांद के मोह टेड़ा चांद का मोह टेड़ा ये जो रचना है ये रचना गिर्जा कुमा अंगले प्रशन की ओर यहां पर देखते हैं मंजीर नास और निर्मार धूप के धान शलापंक चमकीले छाया मत छूना है ना भीतरी नदी की यात्रा दोस्तों ये सारी रचना गिर्जा को मार की माने जाती हैं अंगला क्वेशन है नरेश महता को ग्यान पीट प्रुषकार क यहां पर बात हो रही है तो उत्तर बताईए उत्तर क्या हो रहा है नरेश महता को ग्यान पीट प्रुषकार मिला तो किस रचना के लिए मिला नरेश महता की बात हो रही है और आपका उत्तर भी फटाक से आना चाहिए कि सर नरेश महता की अगर आप बात करोगे तो नरेश ग्यान पीट प्रुसकार मिला था दोस्तो नरेश महता को नरेश महता यानि कि आपका जो बी नमबर है ये संपूर रचना कर्म आपका बिलकुछ सही हो जाएगा ठीक है संपूर रचना कर्म नरेश महता उननीस सो बानवे इस भी में नरेश महता को ग्यान पीट प्रुसकार संपूर्ण रचना कर्म के लिए दिया गया ना कि किसी रचना विसेश के लिए ठीक है इनकी प्रमुक्त किरतियां बन पाकी सुनो प्राथना प्रोस्थ महाप्रस्तान बोलने दो चीड को देखना एक दिन है ना ये सबी माने जाते हैं अंगला क्वेस्चन किस गरंथ के ग्यान पीट प्रोस्कार मिला ठीक है और किस गरंथ के लिए कक राम बिलास सर्मा नहीं है नहीं है बताना है दोस्तों आपको पता है कि राम बिलास सर्मा के प्रगति बादी मार्क्स बादी मार्क्स बादी आलोचक माने जाते हैं राम बिलास सर्मा का नाम आता मार्क्स ब प्रतिमान कविता के नए प्रतिमान ये रचना किसकी है कविता के नए प्रतिमान ये दोस्तों किसकी है नामवार सेंकी नामवार सेंकी माने जाती है रचना कविता के नए प्रतिमान और नए कविता के प्रतिमान है ना तो ये लच्छमी कांत बर्मा की माने जाती है लेकिन दोस्तो भासा और समाज राम बिलास सर्मा, नई कविता और अस्तित वाद के रचनाकार राम बिलास सर्मा, भारत में अंग्रेजी राज और मार्कसबाद के रचनाकार राम बिलास सर्मा, लेकिन कविता के नई प्रतिमान के नामवार से की रचना हैं, इनको याद रखेंगे कविता के नए प्रतिमान नामबार से हैं कोई सा नहीं है अब दोस्तों आपको बता है सर हरी घांस पर छणबार ए तो है हरी ओ करुणा प्रभामा ए भी है आंगन के पारद्वार ए भी रचना इन्हीं की है दोस्तों लेकिन शीडियों पर धूप में के किसकी रचना है पुलिसर ए तो रगवीर सहाय की है किसकी है पर उत्तर चला जाता है बिकल्प नम्मर सी सी आपका बिल्कुँ सही हो जाता है नई कविता सीडियों पर दूब रगवीर सहाय का काब संग्राय है रगवीर सहाय की अन्न काब संग्राय आत्मत्या की बुरुद्ध हसो हसो जल्दी हसो लोग भूल गए हैं हरी घास पर बुच्छण अगरबाल नहीं है या फिर मुक्ती बोद नहीं है नेमी चंदर जैन नहीं है या रगवीर सहाय नहीं है अब दोस्तों ऐसा अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो अपन ने कई बार पड़ा है कि सर्थ तारस अब तक की अगर बात होगी तो तारस अब तक म मैंने आपको कई बार बताया है भारत की प्रभागली राम की आग्या से तो यहाँ पर आपका राइट आंसर चला जाता है तार सब्तक के कभी नहीं है यान कि आपका डी रगवीर सहाय नहीं है और आपको पता है हरी भवानी सकुन करे सेर नरे रग्वु धरम करे तो रगवीर सहाए किसके हैं बुलिसरी दुतिये तारसब्तक के माने जाती हैं इनको याद रखेंगे तारसब्तक का प्रकासन सचदा नंधीरानन बासा इन अग्गे द्वारा 1943 इसवी में किया गया और हिंदी प्रियोगबादी काभधारा का प् है दोस्तों उननीच सो ते-اسव में तार सब तक का प्रकासम हुआ और कुल मिलाके चार तार सब तक प्रकासित हुए clean nine गावन और नीस सो दोस्तो ऑन्ने आसी यह चार साब तक प्रकासित हुए थे इनको याद रखने ना होटटी फाइब का राइट अंसर हरी घास पर छण भर सीड़ सक काब संकलन की रचीता कौन मान जाती हैं दिन कर निराला अग्य या फिर इनमें से कोई नहीं या निकि फोटि फाइब का अंसर हरी घास पर छण भर सीड़ सक काब संकलन की रचीता आपको चैन करना है और ये क्वस्चिन तो लगबक सबी डोगों को पता है और इनकी अन्प्रमुक रचना है चिंता, इतलम, भगन दूत अग्ये की, शागर मुद्रा, अंगन के पारदवार, हैना कितनी नाव में कितनी बार महा ब्रक्ष के नीचे इस अभी अग्गे की रचनाय माने जाती है अंगला क्वेश्चन है कि किस लंबी कविता की रचेता मुक्ती बोध है लंबी कविता की रचेता आपको बताना है कि मुक्ती बोध है कौन सी लंबी पवीता है जिसकी रचेता है बताइए सबी को question आपको बताना है है ना उत्तर आपका सही क्या हो जाएगा यही question पूछे गए है है ना पढ़ते जाएए और किस लंबी कवीता कि रचेता माने जाते हैं तो अंधेरे में अंधेरे में यानि कि आपका जो B नंबर है B नंबर आपका बिल्कुत सही हो जाएगा गजानन माद우 मुक्ति बोथ द्वारा अंधेरे में नामक सीर्सक्स अंधेरे में नामक कविता लंबी कविता लिखी और मुक्ति बोथ की अन्ने रचना है दोस्तो कौन सी रचना पौरान एक कथा पर आधारत है बढ़िया प्रस्तान है बताईए अब पौरान एक कथा पर आधारत है कि रचना कौन सी है बताईए उनसर क्या हो जाएगा है ना शबी का आंसर बताना है आपको कौन सी रचना पौरान एक कथा पर आधारत नहीं है बताईए सर क्या हो जाएगा आपका राइट अंसर कौन सी रचना है जो पौरान कथा पर आधारित नहीं मानी जाती कि ये उत्तर आपको बताना है और बहुत सारी लोगों ने उत्तर बताया है कि सर कुछ लोग B बता रहे हैं कुछ लोग C बता रहे हैं और कुछ लोग बता रहे हैं और क सही क्या है उत्तर आपने बताया है कि सर अमन का राग अमन का राग ये पौरान एक कथा पर आधारित नहीं है ये पौरान एक कथा पर आधारित रचना नहीं मानी जाती और डी नंबर आपका बिलको सही हो जाता है जिन्होंने डी बताया अमन का राग बिलको सही आंसर है डी कानओं को प्रियbay लगती है जो है ना वह है कौन धरम बीर भार्ति धरम कानों को प्रिये लगता है इसका अंसर धरम बीर भारती हो जाएगा है ठीक है अंगला है दोस्तो DOVYARDY योग नाम करण किसके नाम पर कीया गया है फ्रश्ण किरवांग 48 48 का अंसर YouTube दुवेदी योगनाम पर किसके नाम के अधार पर किया गया अधार पर किया गया 48 का अंसर आपको बताना है क्या बोल रहे हैं ठीक है तो दुवेदी योग नामकर किसके नाम के अधार पर किया गया उत्तर चला जाता है महाबीर पिरसाद दुवेदी महाबीर पिरसाद दुवेदी यानि कि आपका राइट आंसर बी नम्मर बिलको सही है ठीक है बिलको सबी लोग लाइक जरू कर देना हैना लाइक वीडियो को जरू करें महावीर प्रसाद दुवेदी बी नम्मर आपका सही है महावीर प्रसाद दुवेदी गरिमा पंडित हैना गरिमा मंडित वेक्तित्तु के धनी थे हैना और हिंदी साहित के दुतिय योग का दुवेदी योग नामकरा अचार महावीर प्रसाद दुवेदी के गरिमा मंडित व रहचर मित्र अंधेरे में इस चौड़े उचे टीले पर या फिर मुझे पुकारती हुई पुकार के सभी लोगों को बताना है। रहचर मित्र अंधेरे में और बी नमर आपका बिलकुश सही हो जाता है। फिर अंगले क्वेस्टिन की और हम बढ़ेंगे। अंगला क्वेस्टिन बताना है कि दोस्तों यहां पर बताना है प्रियोग बात की जन्मदात्तिरी पत्त्री का कौनसी है। प्रियोग बात की जन्मदात्त्री पत्री का कौन सी है बताईए चार बिकल्प है उत्तर भी आपके सामने है और उत्तर भी आपको ही बताना है पचास का अंसर बताना है बताईए शवी लोग कौन कौन सही बताते हैं वो बता रहे हैं देख रहे हैं कौन कौन से सही बता रहे हैं देख कर भी सही बता रहे हैं की नहीं बता रहे हैं बहुत सारे सातियों ने जो उत्तर बताया है दोस्तों कि सर ये जो तार सब्तक थी ये पत्री का नहीं थी के तार सब्तक क्या थी ये पत्रिका नहीं थी सभी लोगों ने देखा बोले उत्तर तो दिख गया उत्तर दिख गया और सभी लोगों ने लगा दिया तार सब्तक लेकिन ये उत्तर गलत है के उत्तर क्या है गलत है के तार सब्तक पत्रिका नहीं थी ये तो क्या था काब संग रहे है यह पत्रीका नहीं थी ठीक है इसको याद रखनेना पत्रीका जो थी वो प्रतीक पत्रीका थी प्रतीक पत्रीका से दोस्तों माना जाता है यह आपको याद रखनेना की प्रियोगबाद की जन्मदात्री पत्रीका जो माने जाती है वो प्रतीक पत्रीका है इसको रचना की द्रश्टी से निमलकित कविताओं का सही अनुकरम आपको बताना है अंधेरे में असाद बीना है ना यह बताना है तार सब तक से प्रियोग बात का दोस्तो प्रारंब जरूर माना जाता है लेकिन पत्री का पूचा तो पत्री का प्रतीक सही होगा है ना तार सब त से प्रियोगबाद का प्रारंब माना जाता है लेकिन दोस्तो पत्री का तो आपका प्रतीक ठीक है रचना की दरश्टी से निमलेकित कभीताओं का सही अनुकरम बताईए सही अनुकरम आपको बताना है और यहां पर याद रखते हैं सरोजिस्मिर्टी असाद बीना अंधेरे में और पटकथा पटकथा यानि कि आपका जो स्री नंबर है वो बिलको सही है सरोजिस्मिर्टी असाद बीना अंधेरे में और पटकथा आपका बिलको सही है स्री नंबर ठीक है सरोजिस्मिर्टी 1935 सूरकां अंतरपाथी निराला है ना असाद बीना सजदानंद हिरानंद 1961 अन्हेरे में मुक्ती बोध ये भी याद रक्रिना और पटका था ये धूमिल की ठीक है निराला करत सरोज स्मिर्थी को हिंदी का सरपसेष्ट दोस्तो प्रथम सोक गीत माना जाता है है ना आप उत्तर देख भी लेते हो लेकिन अपने बिबेक से उत्तर लगाया करो हो सकता से बहुत सारे लोगों ने लगाया लेकिन जिनने पढ़ा था जिनको मैंने पढ़ाया था उनको पता था कि सर तार सब्तक था एक काब्य संग्रह और प्रतीक थी क्या पत्रिका है ना ये आपको पता था तो ये आपको याद रक्रिना बिद्वानों ने प्रतीक पत्रिका स प्रकासन हुआ, उनीस सो तेतालिस से तारसब तक का प्रयोगबात का प्रारम हुआ, पत्री का पूछा तो प्रतीक पत्री का, ठीक है यहाँ पर निमन वैसे कौन सी रचना सरभे सुर्दयाल सक्स्यना की नहीं है नहीं है पुछी तो आत्मात्या के बुद्द इस सरभेश्च्च waking की नहीं है ये तुरगवीर सहाई की रचना है इसको याद रख लेना है सर्वेश्च दयाल सक्सेना की काबिकृतियों की अगर बात करें तो काट की घंटियां बास का पुल एक सूनी नाव गर्म हबाएं कुआनो नदी ये सबी मानी जाती हैं दोस्तो जंगल का दर्द खूटियों पर टंगे लोग ये सबी रचनाय हैं किसकी सर्वेश्च दयाल सक तो ठीक है लोग भूल गए हैं और दोस्तो लोग भूल गए हैं और कुछ पते कुछ चिठियां है ना ये सबी दोस्तो रगवीर सहाई की रचना हैं इनको उत्तर आपको बताना है तो ये आंसर क्या हो जाएगा साकी किसका संकलन है साकी किसका संकलन है ये आपको चैन करना साकी बताना है कि किसका संकलन है और दोस्तों आपने एक पड़ा होगा मचली घर में विजय देवनारान साही अब दोस्तों इनकी रचनाओं की अगर बात करने विजय देव नारान साही की तो साकी इनकी रचना है पूची गई है साकी मचली घर भी इनकी रचना है ये भी पूची गई कई बार संबाद तुम से ये भी कई बार पूची गई तो साकी मचली घर संबाद तुम से ये रच रचनाय पूमानी जाती है ठीक है यहां पर आपसे पूचा गया साकी किसकी रचना है आपने बता दिया विजाए देव नारण साही जो बिलकुल सही आंसर था अंगले कॉस्चिन क्यों हम यहां पर बढ़ेंगे अंगला कॉस्चिन यहां पर आता है दोस्तो आप से यहाँ पर पूचा जाएगा यह समसिर बहादूर की भी रचनाय है पड़ना है आपको हैना कोछ और कभी दाएं कोछ कभी दाएं चुका भी नहीं हूं मैं हैना इतने अपने पास इस अभी दोस्तो काल तुमसे होड है मेरी काल तुप से सुकून की तलास ये सारी रचना है समसीर बहादुर सें समसीर बहादुर सें की बारे में आपको बता है बुरसर ने कभीयों का कभी कहा जाता है है ना समसीर बहादुर को क्या कहा जाता है कभीयों का कभी आत्म जई किसकी रचना है चैन करिए आत्म जई के रचनाकार कौन है यह आपको बताना है सबी लोग वीडियो लाइक करके दोस्तों अपने मित्रों तक से ज़रूर करें और जिन भी सात्यों को एड़ीसल लेना है वो बिल्कुल भी देरी ना करें अपनी तैयारी को विवस्तित करें दोस्तों अगर आप विवस्तित तैयारी कर रहे हैं तो बहुत अच्छी तैयारी करिए मैं बता रहा हूँ नहीं तो तैयारी बिल्कुल बंद कर दीजिए तैयारी करनी है तो बहुत अच्छी जिसमें आपको लगे कि हम 100% तैयारी के दे रहे हैं ठीक है, तब आपका सेलेक्षन निस्चित होगा, है ना, और आत्म जई किसकी रचना है, उतर है कुमर नाराण की, किसकी है, कुमर नाराण की, आत्म जई की रचनाकार कुमर नाराण है, साई में धूप, दुसियंत कुमार, कनू प्रिया, धरमबीर भारती, शैंसाई की एक नरेश महता, इनको याद रखेंगे, अंगला कॉस्चन आपको यहाँ पर दिया गया, कि तोडने ही होंगे मठ और गल सब किसकी पंक्ती है, तोडने ही होंगे मठ, गल सब किसकी पंक्ती है, यह पंक्ती आपको बताना है, 55 का आंसर आपको चैन करना है, और आपका बिलकुर शही आंसर हो जाएगा, किसर तोडने ही होंगे मठ, गल सब यह जो पंक्ती है, यह पंक्ती है मुक्ती बोद की, किसकी पंक्ती है, मुक्ती बोद की, और D नमबर आपका बिलकुर शही है, लाइक जरू करें सबी लोग, बिल्कुछ आई बात है, लाइक तो किया करें सबी लोग, तोड़ने ही होंगे मठगड, सब ये मुक्तिवोत की, राष्ट गीत में भला कौन भै भारत भाग बिदाता, रगवीर सहाय, हैना फटा सुतन्ना पहने जिसका गुरहर चरना अगाता है, कई दिनों तक चूला रोया, चक्की रही उदास, ये नागर जुन, ठीक है, असब्द, असब्द अधरों का सुना, भास, मैं कभी हूँ पाया है प्रिकास, ये निराला की पंक्ती है, निराला की भी याद रखनी है, और सात्यों, जिन भी सात्यों ने एप को डाउनलो है, भागन दूत, मंजीर, जान्द का मोह, टेडा, ये सही अनुक्रम आपको बताना है, बताईए, अगर आप पर सही अनुक्रम बनता है, काल क्रमा नुसार, सही अनुक्रम क्या होगा, भागन दूत, मंजीर, चान्द का मोह, टेडा, या फिर उत्तर हो जाएगा, प्रश्न किर्मांग के हाँ पर आपका 56 है और 56 में आपका राइट आंसर चला जाता है उत्तर चला जाता है दोस्तों कि भगन दूत मंजीर चांद का मोह टेला और साखी यानि कि एक नमबर यह से कैसे याद रखोगे वुलिसर भगन दूत अग्गे मंजीर गिर्जा कुमार म हैना चांद का मोह टेला मुक्ती बोध और साखी 1983 बिजय देव नारान साही याद रखना है ठीक है भगन दूत के रचनाकार कौन है तो आपको बताना अग्ये मंजीर के रचनाकार कौन है गिर्जा कुमार मात्र चांद का मोह टेला यह किसकी रचना है मुक्ती बोद साखी की रचना कार कौन है विजय देव नारान साही ये सारी रचनाएं आपको याद रखनी है फिर यहाँ पर आते हैं अंगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी रचना कुमर नारान की है कौन सी रचना है बताइए चार बिकल्प है पतेक बास्तरबा की बह बहाने मगद या फिर पहाड पर लाल टैन कौन सी रचना कुमर नारान की है यानि कि 57 का आपको चैन करना है कौन सी रचना कुमर नारान की है ये आपको बताना है और कुमर नारान जो है दोस्तों इनकी रचना है कौन सी बिजय बाज स्रबा के बहाने बास्तरबा की बहाने यानि B no. वाजसरभा की वहाने आपका बिलकु सही है ये कुंवर नारानकी किरती है पथिक की रचनाकार राम नरिश्तर पाटी है मगत की रचनाकार श्री कांत बर्मा है पहाड पर लाडेटेन की मंगडेस डवराल की रचना है ठीक है अंगला question है कुवानो नदी की रिचनकार कौन है 58 का answer आपको चेन करना है चार बेकलब है हमारे सामने कुवानो नदी मैंने आपको कई बार बताया है कुवान और नदी का क्या करना है सर्वे करना है तो तर क्या हो जाएगा कुवानो नदी की रिचनकार कौन है बताये चार बेकल सर्वे सुर्दयाल सक्सेना रवीर सहाई स्रीकांद वर्मा या फिर नरेश महता और कुवान और नदी का क्या करना है हमें शर्वे करना है और उत्तर चला जाता है तो बोले सर्वे करना तो सर्वे सुर्दयाल सक्सेना कुवानो नदी हैना जंगल का दर्द फूटियों पर टंगे लोग ये माने जाती हैं शीडियों पर दूप में हैना आत्मत्या की व्रोध्य हसो हसो जल्दी हसो लोग भूल गए हैं कुछ पते कुछ चिठियां एक समयता की रगवीड सहाय की किरतियां हैं ठीक है नरेश मेता की किरतियां बन पाकी सुनो बोलने दो चीड को मेरा समर पिते कांत चेत्या चेत्या याद रख्टेना है उत्सवा ठीक है संसय की एक रात महा प्रस्तान और दोस्तों प्रवाद पर्वसबरी स्रीकांद बर्मा की रचनाओं की बात आती है तो दिनारंब माया दर्पन हैना जल साघर और मगद ये मगद कई बार पूची गई रचना है स्रीकांद बर्मा की इसको याद रखेंगे माया दर्पन कई बार पूची गई रचना है स्रीकांद बर्मा की इसको भी हमें याद रखना है कौन सी रचना समसेर बहादूर सेंकी है ये आपको बताना है बताए यह कौन सी रचना समसेर बहदूर सिंकी है? बहुत बढ़िया question याद है तो बढ़िया है, revision हो जाएगा है ना, और कौन सी रचना समसेर बहदूर सिंकी है? 59, बता ये 59 का answer समसेर बहदूर का आपको answer बताना है पीली छतरी वाली लड़की पीली रात, पीली आंधी या फिर एक पीली साम कौन सी रचना समसेर बहादूर सेंकी है एक question आपको बताना है और 59 में आपका बिलकुश सही आंसर है समसेर बहादूर समसेर बहादूर बोली सर सेर तो पीला रहता है है ना तो इनकी पीली साम एसा भी question आता है दोस्तों कि पीली साम की रिचनाकार कौन है तो समसीर बहादूर है ना और पीली चत्री बाली लड़की उदय प्रकास ठीक है यहाँ पर देखो पीली चत्री बाली लड़की उदय प्रकास जी की कहानी संग रहे है है ना और पीली आंदी की रिचनाकार कौन है प्रभाग खेतान एक पीली साम की रिचनाकार कौन है तो समसीर बहादूर इनको आपको याद रखना है ठीक है यह याद रख़ेना है यह सभी हो जाएंगे कि पीली चत्री बाली लड़की उदय प्रकास कहानी संग रहे है ना प इतना confusion होता है इन्ही questions में कि आप 100 मैंसे 10-15 तो आप गलत करके ही आजाते हो, हैना क्या करोगे भईया, यह बताइए कि निम्न मैंसे कौन सा काँभि संग्राय समसेर बहादृसें का नहीं है, कुछ कविताएं, कुछ और कविताएं, आजभी आँखों से, काल तुम से खोड है मेरी समसिर बहादुर सेंग की रचनाएं नहीं हैं यह आपको बताना 60 का आंसर आपको चैन करना है और आपने बिल्कुर सही आंसर चैन किया है कि सर समसिर बहादुर को तो कभीयों का कभी कहा जाता है लेकिन इनकी रचनाओं में कुछ कभीताएं इनकी भी नहीं हूँ मैं इतने अपने पास उदिता अभी व्यक्ति का संगर्स बात बोलेगी काल तुमसे होड है मेरी है ना ये सारी रचना है दोस्तों किसकी हैं ये रचना हैं अपने समसेर बहादुर की इन रचनाओं को याद करना है ठीक है इसी प्रकार से बने रहना है और सब सब से पहले आपको बताना है कहां जाओं हर्देसा में म्रत्यू से भी बहुत आंगे की अपरीमित दूरियां है कभिता के ये पंक्तियां कुमर नारण की किस रचना से हैं चक्रिव्यू से अपने सामने आत्म जाई या फिर परिवेस हम तुम चार बिकल्प है शिक्ष्टी बन का अंसर आपको बताना है और कहां जाऊं हर देसा में व्रत्यू से भी बहुत आगे की अपरिमेत दूरियां है कभी ताकि यह जो पंक्तियां माने जाएंगी यह पंक्तियां है आत्म जाई यह ना आत्म जाई दोस्तों आपको पता है कि यह जो रचना है जो रचना माने जाती है आत्म जाई इसके रचनाकार कौन है कुमर नाराण है और स्री नम्मर आपका बि बेस हम तुम आत्म जाई अपने सामने कोई दूसरा नहीं इन दिनों बाज सिरबा के बहाने कि सारी की सारी रचना किसकी मानी जाती हैं दोस्तों कि रचना मानी जाती हैं किसकी कुँवर नाराण की खेक है अंगला क्वेश्चन है अग्गे की रचना है तो अग्गे की रचन कौन सी है 62 को आंसर कुरू छेत्र हुंकार हरी घास पर छण भर या फिर पबन दूत यानि कि आपका 62 को आंसर आपको बताना है 62 में आपका सही आंसर क्या हो जाएगा अग्गे की रचना बताना है कौन सी है अग्गे की अग्गे की रचना कौन सी है सचिदा अनंद हीरानन बासाइन अग्गे चार विकल्प आपके सामने अग्गे की रचना को आपको चैन करना है और आपने बिलकुछ सही बताया कि सर कुरू छेत्र हुंकार इसारी रचना है तो आपको बता है ये रचना एक दिनकर जी की है ले इनकी अन्य रचना है वाबरा अहेरी इंदर धनुस रोंदे हुए अरी योग करुणा प्रभाम आए आगन के पारदवार ये सारी रचना माने जाती है बाकी कुरूचेत्र हुंकार ये रामधारी से दिनकर की रचना है ठीक है अंगला क्वेश्चन आपको बताना यहाँ पर की उडगया गरचता यंतर गरण बनबिंदू सुन में पिघल गया पर साप ये पंक्तियां अग्ये की किस कविता से हैं के बताईए चार विकल्पे 63 का आंसर है उडगया गरचता यंतर गरण बनबिंदू सुन में पिघल गया पर साप इसका आंसर क्या हो जाएगा इसका 63 में ये पंक्तियां आपको बताना है कि अग्ये की किस कविता से हैं पहचान साप हरी घास पर छण भर या फिर हवा यड़े पर बिदा हवा यड़े पर बिदा ये पंक्तियां आप से पूछी गई उड़ गया गरचता यंत्रगरण बन बिंदु सुन में पिघल गया पर बन बिंदु सुन में बिदा गया पर साप है ना इनको आपको याद रख लेना है दोस्तों कि पंक्ति इनकी माने जाएगी ये पंक्ति किसकी माने जाएगी है ना इनको याद रखना है और दोस्तों पंक्तिया प्रियोगबादी का भी अग्ये की हवाई अड़े पर विदा नामक कभिता से हैं अग्ये प्रियोगबाद के प्रवर्तक तथा समस्त सब्तकों के संपादक ते अग्ये को प्रियोगबाद तथा नई कभिता का सला का प्रोष कहा गया कि आपको याद रखे ना है ठीक है अंगला क्वेश्चन है ठंडा लोहा कभीता संग्राई की रचनाकार कौन है ठंडा लोहा आपको बताना है ठंडा लोहा के रचनाकार कौन है सभी लोग आइंसर बताएंगे दोस्तो उत्तर क्या हो जाएगा ठंडा लोहा के जो र रचनाकार कौन माने जाते हैं, इसका उत्तर आपको बताना है, बताइए जल्दी से, इस सही आंसर आपको बताना है, ठंडा लोहा की रचनाकार कौन है, ठंडा लोहा, आप से पूछा जाएगा दोस्तो, और ठंडा लोहा की जो रचनाकार माने जाते हैं, वो माने जाते हैं, धरम बीर भारती, बोले धरम की सरण में लोहा भी क्या हो जाता है ठंडा हो जाता है यनि कि आपका उत्तर चला जाता है बिकल्प नम्मर एक की तरफ ठंडा लोहा काब संगले की रचनाकार धरमबीर भारती हैं धरमबीर भारती मुलते प्रेम के कभी हैं इनकी अन्य प्रमुक रचना है ठंडा question बताना है भारत भूशन अगरवाल के काब संग्रह काब संग्रह छबी के बंधन जाते रहो मुक्ती मारगों पर अप प्रस्तुत मन कागच के पूल एक उठा हुआ हाथ उतना बह सूरज है इस अभी मान जाते वाकि गिर्जा कुमार मातुर की अगर बात करेंगे तो इनके क गंटियां बास का पुल एक सूनी नाव गर्म हबाए कुमानो नदी जंगल का दर्द खूटियों पर लोग ये आपको याद रखना है अब दोस्तों आपको सुमेलित करना है कृतियों को आत्मजाई की रिचनाकार कौन है खूटियों पर टंगे लोग किसकी रिचना है मग से आपको चैन करना है तो आत्मजाई खूटियों पर टंगे लोग मगद और पहाड पर लाल टेन तो इतना तो सबी लोगों को पता है कि सर आत्मजाई की रिचनाकार हो जाएंगे कौन कुमर नाराण है ना कुमर नाराण हो जाएंगे खूटियों पर टंगे लोगों का सर सर्वेशुर्दयाल सक्षयना मगद श्रीकांत बर्मा पहाड़ पर लाल टेन के मंग्रेस डबराल की है क्यानि कि आपका ओतर कौनसा होगा आपने देखा ऑतर क्विकल्प नमबर D Papa आपका बिल्कुँ सह है यह वाला ठीक है D देखो आत्मे जै की रचना कार कोझ है तो कुमर नारायन की हूटियों पर टंगे लोक के रचना कार कौझ है शर्वेश इर्दयाल सक्सेना थीक है मगद किसकी रचना है श्रीकान्त बर्मा की पहाड़ पर लाटन की रचना कार कोझ है मंगलेष डबराल और समर गाथा इराज इस जोसी की रचना है इसको आपको याद रखना है अब यहाँ पर आते हैं प्रियोगबाद के प्रवर्तक के अनुसार प्रियोगबादी कभी का मुख्य तत्त क्या था मुख्य तत्त बताना है क्या था दोस्तो नए काब करणों का प्रियोग यहाँ पर थोड़ी सी हैना प् आता है नई राहों का अन्वेसन हैना एक क्वेस्चन आता है दोस्तों कि तार सब तक के कभियों को राहों का अन्वेसी किस ने कहा है तो दोस्तों किस ने कहा है अग्ये ने तो आपको इतना याद रख रहे ना है कि नई राहों का अन्वेसन हैना या राहों का अन्वेसी कभ आपको बताना है कि कौन तारसब्तक का कभी नहीं है, 67 का अंसर, कौन तारसब्तक का कभी नहीं है, समसीर बहादौर, गिर्जा कुमार मातोर, मुक्तिवोद या फिर प्रभाकर माचवे, बताइए, कौन तारसब्तक का कभी नहीं है, तारसब्तक मतलब दोस्तों अपन समझते हैं कि वो तारसब्तक की बात हो रही है प्रिथम बाले तारसब्तक की बात हो रही है ठीक है तो प्रिथम बाले जिसको दोस्तों प्रिथम नहीं बोला जाता कि बल क्या बोला जाता है तारसब्तक बोला जाता है तो निम्नमय से कौन तार सब्तक का कभी नहीं है ये आप से पूछा गया तो नहीं है तो शम्शेर बहादुर से हैं मुक्तिबोध हैं गिर्जा कुमार मातोर हैं प्रभाकर माचबे हैं बाकी आपका उत्तर ए नमबर बिलकुर शही है ये आपका सही हो जाएगा ठीक है अब तोड़ा सा बढ़ते सार सब्तक नई कविता का प्रस्तान बिंदू माना जाता है सार सब्तक में दोस्तो निमल के साथ कभी सामिल हैं अग्ये मुक्तिबोध नयमी चंद्र जैन और भारत भूशन अगरवाल प्रभाकर माचबे गिर्जा कुमार मातोर और राम बिलास शर्मा ठीक है अग्ये कौन से बाद के कभी हैं प्रश्न किर्मांक 68 अग्ये कौन से बाद के कभी हैं प्रिगति बाद के प्रियोग बाद के चाया बाद के या पिर इनमें से कोई नहीं अग्ये का पूछा गया है आपसे बिलकु सरल क्वेस्चन आपसे पूछा गया जल्दी से आपको उत्तर बताना ह बहुत बढ़िया प्रस्न है दोस्तों अग्ये के बारे में पूछा गया और अग्ये के बारे में तो अपन पढ़ते हैं किसरे ने ग्यान पीट प्रुस्कार भी मिला था अग्ये जी को है ना इनकी रचनाए भी है और इनकी रचनाओं में दोस्तों के प्रियोग बात के प्र तारसब तक के सभी कभी आती हैं तारसब तक में संकलित कभियों की नाम इस तरह हैं अग्ये राम्बिला सर्मा मुक्तिबोध प्रभाकर माचबे नयमी चंदर जैन गिर्जा कुमार मातोर इबं भारत भूशन अगरबाल ठीक है इसको याद रखेंगे चांद का मोह टेड़ा कि किसकी रचना है यानि कि आपको 69 का आंसर बताना है चांद का मोह टेड़ा की रचना कार कौन माने जाती है कि आपको बताना है और राइट आंसर है बुरिसर मुक्ति के बाद चांद का मोह टेड़ा हो जाता है मुक्ति के बाद और उत्तर आपका चला जाता है बेकल्प नम्मर बी की तरफ काई के बाद मुक्ती के तो चांद का मोह टेड़ा की रचना भी किसकी होगी और इसरी रचना मुक्ती बोध की होगी यह ना यानि बी नम्मर आपका मुक्ती बोध बिलकुल सही आंसर हो जाएगा चांद का मोह टेड़ा की रचिता मुक्ती बोध हैं इसक की असाद बीना के किस प्रकार की काभ किरती है प्रश्ण क्रूमांग 70 और 70 का उत्तर आपको बताना सबसे पहली बात तो यह आपको पता होनी चाहिए अगर आपसे पूछा जाएगा कि असाद बीना की रचनाकार कौन है तो आप बताओगे क्या अग्ये असाद बीना की रचना अग्ये और दोस्तों कि असाद बीना इनकी लंबी कविता है अगर कभी आपके ओफसन में प्रिलंब काब बाजाए तो असाद बीना प्रिलंब काब यानि की क्या होता है लंबी कवि अग्ये का पूरा नाम आपको बताना है अग्ये का पूरा नाम क्या है आसान कॉस्चन सभी से आना चाहिए सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक जरू कर देंगे जिन भी सात्यों को एड़िशन लेना हिंदी साइट के कोर्स में वो एड़िशन लेकर के अपनी पड़ाई को कर सकते हैं दोस्तों हैना अपनी तयारी को कर सकते हैं अग्ये का पूरा नाम आपको बताना है तो लगबग सभी लोगों का सही उत्तर आएगा इसर अग्ये के आपको पता है अग्ये का पूरा नाम सचिदानन्द हीरानन बास्साइन अग्ये भगन दूत किसकी रचना है तो अग्ये की चिंता काब किसका है अग्ये का बाबरा अहेरी की रचना कार कौन है अग्ये इंद्र धनुस भी अग्ये की रचना है आंगन के पारद्वार की रचनाकार कौन है तो आपका उत्तर हो जाएगा अग्गे सागर मुद्रा रचना किसकी है अग्गे की निवन मैसी कौन सा कभी दूसरा सब्तक में संबलित नहीं है दूसरा सब्तक में कौन संबलित नहीं है भवानी प्रसाद मिस्त्र शकुंत मातर मुक्ती बोध या फिर समस तो अपन को पता है दोस्टों कि हरी भवानी सकुन करे सेर नरे रगु धरम करे तो हरी भवानी तो है भवानी है हैना सेर सेर समसेर भाधर है शकुन्त मातुर है लेकिन ये मुक्ती बोध नहीं है मुक्ति बोट तो क्या है है ना नेमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आग्या से तो मुक्ति बोट तो बोले सर तार सब तक के कभी है ये तो तार सब तक के कभी है कि दुतिये तार सब तक के कभी नहीं है यानि कि आपका उत्तर चला जाता है D की तरफ डी नमबर आपका बिलकुर सही हो जाता है इसको याद रखेंगे ठीक है डी नमबर राइट अंसर अब यहाँ पर आते हैं दूसरा तारसब्तक उननीस सो इंक्यावन इसमी में अग्गे के संपादन में प्रिकासित हुआ इस तूसरे तारसब्तक में निम्ल के साथ कभियों क की रचनाओं को संक्लित किया गया सबसे पहले भावानी प्रसाद मिस्त्र शकुंतला मात्र हैना यह सकुंतला मात्र दोस्तों यह तीसरे दूसरे तारसब्तक से संबंदित थी एक क्वेस्चन भी कई बार आया है हरी नारान ब्यास संसेर बहादूर सेह नरेश महता रगवी नैमी चंद्र जैन हैना तारसब्तक में कौन-कौन से थे नैमी चंद्र जैन गजान अनमादाव मुक्तिभोद भारत भूशन अगरबाल प्रभाकर माचबे गरजा कुमार मातोर राम बिला सर्मा और अग्ये यह आपको याद रखना अग्ये की रचना है तो कौनसी है अग अग्ये की रचना कौनसी है अग्ये की रचना अपन को बताना है और अग्ये की जो रचना है दोस्तों वो रचना है हरी घास पर चनबर यहन की आपका जो बी नमबर है वो बी नमबर आपका बिलको सही है हरी घास पर चनबर यह रचना किसकी है तो यह अग्ये की है अग्य के पारदवार अरियो करणा प्रभा मैं कितनी नाव में कितनी बार शागर मुद्रा क्योंकि मैं उसे जानता हूँ असाद बीडा चिंता तथा इतलम की प्रियोगबादी कभी अग्गे की रचना हैं कुरू चेत्र तथा हुंकार रामधाई से दिनकर की और पवंधी धोई की अपन को कुवा और नदी का क्या करना है जल्दी से बताईए कुवा और नदी के बारे में आपको बताना है कि कुवा और नदी का क्या करना है प्रश्न किरमांग 75 और आप से पूछा भी गया कि कुवान और नदी की रचनाकार कौन है ये आप से पूछा गया तो जल्दी स से आपका उत्तर भी आना चाहिए उत्तर क्या हो जाएगा बताईए कुवानो नदी इसके कभिता संग्रा एक किसका है यह आपको चेन करना है और आपका बिलकुर शही आंसर हो जाता है सर्वेश्चुर दयाल सक्सेना सर्वेश्चुर दयाल सक्सेना यानि कि आपका डी नमबर कुवान और नदी का क्या करना है पुरिसर कुवान और नदी का करना है सर्वेश्चुर दयाल सक्सेना जंगल का दर्द सर्वेश्चुर दयाल सक्सेना की रचना है ठीक है और दोस्तों एक सूनी नाव भी इनी की है एक सूनी नाव ये आपको पता है कितनी नाव में कितनी बार ये अग्गे की रचना है लेकिन एक सूनी नाव की रचना कार कौन है एक सूनी नाव के रचना कार हैं दोस्तों कौन एक सूनी नाव के रचना कार माने जाते हैं सर्वेस्टों दयाल सक्सेना गर्म हबाएं काट की घंटियां बास का पुल इनको याद रखेंगे हैना कभी सर्वेस्टों दयाल सक्सेना के दौरा लिखी गई ये काब करतियां मान जाती हैं दोस्तों किसकी अग्गे जी की ठीक है अब यहां पर हम बात करेंगे अंगले क्वेस्चन की की मिट्टी की बरात मिट्टी की बरात दोस्तों त्रिलोचन की भी रचना है और स्योमंगल शेंशोमन की भी रचना है, इसमें भी आपको confusion नहीं होना, तार सब तक में कौन कभी सामिल नहीं है, यह बताना है, प्रिभाकर माच्बे, नيयमी चंदर जेन, भारत भूशन अगरबाल, रामधारिश धिनकर, बताईए, तार सब तक में कोन कभी सामिल नहीं था, प्रिभाकर माच्बे, तार सब्तक में बताना है तो तार सब्तक में एक क्वेश्चन आता ही है इसलिए तार सब्तक को मैंने ट्रिक से भी आपको बताया है एप में है ना ट्रिक से पूरा आपको समझाया है तार सब्तक में कौन कभी सामिल नहीं था उत्तर हो जाएगा रामधारिश ने दिन कर यान नेमी चंदर जैन, मुक्ती बोध, भारत बूशन अगरवाल, प्रिभाकर माचबे, गिर्जा कुमार मातोर, राम बिलास सर्मा, अग्ये इनको याद रखेंगे और उन्नी स्विंग क्यावन में दूसरे सब तक तथा उन्सट में तीसरे सब तक का प्रकासन किया गया ये वी आपको याद रखेंगे ना, और अंगला कॉस्चन है, आत्महत्या के बृद्ध कभीता संकलन के कभी कौन है, बताइए, 76 का आंसर, आत्महत्या के बृद्ध कभीता संकलन के रचनाकार कौन है, कभी कौन है, ये आंसर आपको, 76 और आत्महत्या के बृद्ध, बुले स सहाय करते हैं आत्म हत्या की बुरुद्ध सहाय करते हैं कौन रगवीर तो रगवीर सहाय यानि की स्री नंबर आपका बिलको सही है यह आपको याद करना रगवीर सहाय की रचना आत्म हत्या की बुरुद्ध यह कई बार पूछी भी गी है और पूछी भी जाएगी ठीक है अ हसो हसो जल्दी हसो लोग भूल गए हैं शीडियों पर धूप में भी इनी की रचना है लोग भूल गए हैं ये भी रगवीर सहाई की है और दोस्तों यहां पर बात करें खूटियों में टंगे लोग सोया हुआ जल कुवानो नदी एक सूनी नाव के सर्वेशु दयाल सक्षे चैना की रचनाय माने जाती हैं ठीक है भूल गलती कविता के कभी कौन है भूल गलती कविता के कभी आपको बताना है नागरजुन किदार नात अगरवाल त्रिलो चन या फिर मुक्ति बोध यानि कि 76 भूल गलती कविता के कभी कौन माने जाती है ये उत्तर आपको बताना है और 77 का आंसर 77 में भूल गलती कविता के कभी कौन है उत्तर चला जाता है मुक्ति बोध उत्तर चला जाता है मुक्ति बोध यनि कि आपका उत्तर है D नमबर बोध आपका सही आंसर है भूल गलती ब्रह्म राक्षस हैना चांद का मुठेला अंधेरे में भी रोध दोस्तों मुक्ति बोध की हैना भूरी भूरी खागदूल गजाननमादों मुक्ति बोध की ये काब रचनाय मानी जाती है है योगधारा सतरंगे पंकोंबाली 85 तुमने कहा था ये रागरजुन की दोस्तों रचनाय माने जाती है ठीक है बाकी आपको पता है नींद के बादल नींद के बादल किसकी रचना है नींद के बादल तो सभी लोगों को पता ही है कि सर नींद के बादल की अगर बात करोगे तो एक केदारनात अगरबाल की रचन यह भी आपको पता है ठीक है अब यह बताना है आपको कनुप्रिया के लेकक हैं तो कौन है कनुप्रिया के लेकक आपको चैन करना है जिन भी सात्यों ने एप डाउनलोड नहीं किया वो सेल्प स्टेडी किलासेस का एप जरूर डाउनलोड कर लें ठीक है आपको एप डाउन खक माने जाते हैं वो क्ऌन है धरम बीर भारती कनू प्रिया बुलिस्थर धर्म तो कानों को प्रिये लगता है तो कनू प्रिया अन्धायोग ठंडा लोहा साथ गीतबर साधी धरम बीर भारती की का विक्रतियां भूनाहों का देवता सुरज गोडा है न ये दोस्तों इनकी रचनाय माने जाती हैं गुल की बन्नो बंद गली का आकरी मकान सावित त्री नमबर दो इन रचना को याद्स करना है ठीक है और दोस्तो असार का एक दिन मलवे का आदमी एक और जिंदिगी आधरा फौलाद आकास जानवर ये मोहान राकेस की रचना है अंगला क्वेशन अनिवेशी किसने कहा था ये आपको बताना है प्रशन करमांग 79 तार सब्तक में संकलित कवियों कुराहों के अनिवेशी किसने कहा सबसे पहली बात तो ये तार सब्तक के कवियों को संकलित कवियों कुराहों का अनिवेशी कहा गया और ये किसने कहा तो आपका उत्तर चला जाता अग्गे अग्गे यानि की बी नंबर ठीक है बी नंबर अग्गे बिलको शही है हिंदी काव में प्रियोगबाद का प्रारंब 1943 हिश्वी में अग्ये द्वारा प्रतम तार सब्तक के प्रकासन से माना जाता है ये आपको पता है तार सब्तक में समले साथ कभियों की रचनाएं अब तक प्रचलित कभिताओं की लीक से हट कर नई संबेदना नई भाव वो दिवम सिल्प से योक्त थी और इसी कारणा गे ने प्रियोगवादी कभियों का राहों का अनिवेसी कहा था तीक है जिन में दोस्तों नयमी चंद्र जैन, मुक्ती बोध, भारत भूशन अगरवाल, प्रभाकर माचबे, गिर्जा कुमार मातोर, राम बिलास सर्मा, नयमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आग्या से नयमी मुक्त भारत की प्रभागिरी राम की आग्या से एक ओड तो आपको पताई है किसकी कविताएं स्वाधीन भारत का इसपाती दस्ताबेज है यानि की दहकता दस्ताबेज आपको बताना है प्रश्न किरमांक असी बहुत बड़िया प्रश्न है इसपाती दस्तावेज पूछा जाएगा या फिर दहकता दस्तावेज आप से पूछा जाएगा तो किसकी रचनाएं हैं किसकी कविताएं हैं स्वधीन भारत का इसपाती दस्तावेज प्रश्न किरमांक 80, 80 में आपको चैन करना है फटाक से उत्तर बताएंगे आप किसकी कविताएं स्वधीन भारत का इसपाती दस्ता बेज हैं। इसपाती दस्ता बेज हैं। कामाई नियक पुनर विचान की रचना कार भी कौन हैं। मुक्ती बोध हैं। भूरी भूरी खागदूल किसकी रचना हैं। मुक्ती बोध की हैना सताय से उठता आदमी हैं किसकी रचना हैं। मुक्ति बोद की इनको अपन को याद रख लेना ये पूछी जाती है मुक्ति बोद है ना अब अंगला क्वेस्चन है दोस्तों प्रत्वी कल्प किसकी रचना है प्रश्निक रमांकर एट्टी बन प्रत्वी कल्प किसकी रचना है भावानी प्रसाद मिस्र की गिर्जा कुमार मातुर की मुक्ती बोथ की या फिर धरमबीर भारती की और आपका राइट आंसर है प्रत्वी कल्प किसकी रचना है उत्तर चला जाता है गिर्जा कुमार मातुर गिर्जा कुमार मातोर क्यानि आपका बी नम्मर प्रत्वी कल्प के जो रचनकार हैं वो गिर्जा कुमार मातोर हैं प्रियोगबादी कविता की प्रमुक कभी गिर्जा कुमार मातोर द्वारा रचित का विकरतियां प्रत्वी कल्प कल पांतर, छायामत छूना, चलापंक चमकीले, भीतर नदी की आत्रा, साक्षी रहे वर्तमान, दूप के धान, नास और निर्मार तथा मंजरी हैना, अग्ये द्वारा संपादेत, उनी सो तेतारिस में प्रिकासे प्रतमतार सब्तक के कभी गिर्जा कुमार मातोर की कविता में, सामाजे के अथार्थ के पिर्ति आग रहे, नए बिम्बो पिर्ति को एवं उपमानों का प्रियोग, ये आपको याद रख लेना, ठीक है? प्रिकार की जो होती है, प्रिकार की जो होती है, वो कहलाती है, ठीक है? प्रियोग बात के बाद हिंदी कभीता की जो नवीन धारा विक्सेत हुई, उसे क्या कहा जाता है? और 82 में आपका बिल्कुल शही आंसर हो जाएगा, आंसर क्या हो जाएगा? 82 में नई कभीता, नई कभीता यानि ए नंबर, ए नंबर आपका बिल्कुल शही है, प्रियोग बात के बाद हिंदी कभीता की जो नवीन धारा विक्सेत हुई, उसे कहा गया क्या? नई कभीता, ठीक है? ये नई कभीता आपका बिल्कुल सही है, ये नंबर आपका बिल्कुल सही है, प्रियोग बात के बाद हिंदी कभीता की जो नवीन धारा विक्सेत हुई, उसे नई कभीता कहा जाता है? नई कविता नाम अग्ये द्वारा प्रदत है, हैना अग्ये प्रियोगबात की प्रवर्तक हैं, एवाम उसके सबसे अधिक विरोध करता भी माने जाते हैं तो यहां से तीन क्वेश्चन बन गए साथ ही हो अपने, कौन कौन से बन गए, एक क्वेश्चन तो आपसे पूछा जाएगा कि नई कविता सब्द का सबसे पहले प्रियोग किस ने किया, आपका उत्तर होगा अग्ये जी ने, दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा अग्ये की प्रियोगबात की प्रवर्था कौन है आपका उत्तर होगा अग्ये फिर आपसे तीसरा question पूछा जाएगा कि प्रियोगबात का सबसे ज़्यादा जो ब्रोध किया वो किया किसने अग्ये अग्ये ने ठीक है अमन की राग के लेखा कौन है 83 अमन की राग के लेखा कौन माने जाते भवानी परसाद मेस्तर मुक्ति बोध शमसेर बहादर या फिर इन में से कोई नहीं अमन की राग अमन की राग ये उत्तर क्या हो जाएगा 83 में अमन की राग की जो लेखाख है अमन क की उत्तर शी नंबर बिल्कुश ही है अमन की राग की लेकक समसीर बहादूर से हैं अमन का राग दोस्तों सलोना जिसमें आउना तथा इतने पास अपने नामक कविताओं के रिचेता प्रियोग बादी काप धरा के कभी समसीर बहादूर ठीक है बाकी मुक्ती बोत चांद का म अंधेरे में तथा ब्रंबर आक्षस प्रमोक हैं तार सब तक के कभी भावानी परसाद मिस्त्र है ना ये प्रमोक काविकरतियां सत्पुड़ा के जंगल सन्नाटा गीत परोष कमल के फूर बानी की दीनता तूटने का सोक ये सबी मानी जाती है ठीक है अंगले क्वेस्चन की ओर हम बढ़ेंगे अंगला क्वेस्चन आपको यहां पर बताना है ये रहा आपके प्रस्ण सागर मुद्रा के लेकक हैं तो कौन है सागर मुद्रा के लेकक ये अपनने कई बार पढ़ा है एक क्वेस्चन पूचा भी गया है बताइए सागर मुद्रा के लेकक कौन माने जाते 84, शागर मुद्रा एक इसकी रचना है और इस चार बिकल्प आपके सामने है, उत्तर भी आपको चेहन करना है, सभी लोग लाइक जरू कर देना दोस्तो, 84 में सागर मुद्रा अगर आपसे पूछा गया, तब उत्तर भी आपका चला जाता है, अग्गे की तरफ है ना, सागर मुद्रा अग्गे, मैंने का सागर में मुद्रा मिलेगी, पुलिसर अग्गे, पता नहीं मुद्रा मिलेगी, सागर में अगर मुद्रा फैंक दो, तो सागर में मुद्रा मिलेगी क्या, अग्गे, अग्गे तो अग्गे, ठीक है, इसको याद रखेंगे, अब पहानिकार, उपन्यासकार, निवंदकार, वाप्रसित दालूचक, सचिदा नंधीरनन बास्ता इन अग्गे की प्रमुक्रतियां हैं, हैना कौन-कौन सी सागर मुद्रा, भगन दूत, चिंता, इत्तिलम, हरी घास पर छणबर, बाबरा हेरी, इंद्र धनोस रोंदे हुए, अ अरी ओ करुणा, प्रभामाए, असाद बीना, असाद बीना ठीक है, आंगन के पारदवार, सुनाहिले सेवाल, आपने देखा होगा दोस्तों, लोग क्या करते हैं, सागर में मुद्रा पहिंक देते हैं, हैना नदी निकली, दो का सिक्का पहिंक दिया, पाँच का सिक्का प हेकते हुए नदियों में, हैना साकी किस कभी का काब संगरा है, 85 का अंसर बताना है, साकी किस कभी का काब संगरा है, आपको बताना है, और साकी के जो रचनाकार है, 85 का उत्तर आपको बताना है, 85 में साकी किस कभी का काब संगरा है, वो है विजय देव नारान साही, बिजय दिव नारण साही मचली घर भी है इनका साखी याद रखने ना साखी विजय दिव नारण साही का काब संग्रे है ये तीसरे तारसब तक के कभी है इनके अन्न काब संग्रे मचली घर हैना संबाद तुमसे आदी जबकि कुमर नारण द्वारा रचेत काब संग्रे चक परिवेश अम्तुम आमने सामने कोई दूसरा नहीं हैना इनको भी अपन को याद रख लिना है ठीक है अब अगला कोश्चन यहाँ पर है दोस्तों क्या कोश्चन है अपना अंगला है अतिरेक बादी पूर्णता की तुष्टी करना हैना कब रहा आसान मुक्ति बोद द्वा तियकतों कि बिएक इस्थिती का देवब तक है औ série 66 इत 16 का उन्सर कि अतिरेक बादी पूर्टा की थुष्ठी करना तब रहा आसान मुक्ती बोद द्वारा किया गया यहकतन किस विसेश मना इस्तिती का दियो तक है उत्तर आपका हो जाएगा भूंकों के दुराग रह से उत्पन असहाय इस्तिती यानि कि आपका राइट अंसर चला जाता है विकल्प नमबर बी की तरफ और बी नमबर आपका बिलकु मना इस्तिती का दियो तक माना जाता है ठीक है अंगला कोस्चन है प्रगति बादी कभियों में अपनी विचार धारा से कटरता पूर जुड़े रहने बाले कभी कौन है बताइए प्रश्न किरमांक 87 और 87 का राइट अंसर आपका क्या हो जाएगा प्रगति बादी कभियों में अपनी विचार धारा से कटरता पूर जुड़े रहने बाले कभी हैं तो कौन है वीडियो को लाइक करना है दोस्तों जिन भी सातियों को कोर्स में एड़िसर लेना है बढ़िया ओफर लाब जरू लें ओफर का और दोस्तों अपनी तयारी के लिए दोस्तों जुड़ जाएं होली के बाद इस ओफर को 31 मार्चता के ओफर है आपके लिए है ना तो ये प्रगतिवादी कभियों में अपनी विचार धारा से कटरता पूर जुड़े रहने बाले कभी गजान अनमादाव मुक्ति बोध यानि कि आपका उत्तर बी नम्मर बिलको शही है बी आपक कार भी थे हैना और समीक चक भी थे इन्हें प्रगति सील कभिता तता नई कभिता के बीच एक सेतू माना जाता है इनके द्वारा रचित कभिता संग रहे चांद का मोह टेड़ा भूरी भूरी खागदूल ये बहुत ही महत्पूर मानी जाती हैं अनेक अनेक कभियों को प् प्रवर्टक माने जाते अग्य है ना और तार सब्तक से दोस्तो तार सब्तक के प्रारंब से इस प्रियोगबाद का प्रारंब माना जाता है और इसका प्रारंब माना जाता है इतनी चीज तो लगभक सभी लोगों को पता है ठीक है फिर एक चीज और आती है दोस्तो सबसे पहले जो प्रशन बनता है कि प्रियोग बाद की प्रबर्तक कौन है एक question लेकिन दूसरा question उसके बाद बन जाता है कि प्रियोग बाद का ब्रोध सबसे ज़्यादा किस ने किया तो यहां पर confuse में डाल देता है question ओप्शन में अग्ये भी होता है तब भी आप अग्ये नहीं ल लेकिन दोस्तों आपको पता है कि अग्ये ने नई-नई काबधाराओं के अनिका ने कभीयों को प्रकासित करके उनकी सरबादे कालोचना के पात्र बन जाने बाले जो कभी थे वो कभी और कोई नहीं वो कभी थे अग्ये वो कभी कौन थे अग्ये ठीक है तो यहाँ पर आपक नई-नई कापधाराओं के अनेका ने कभियों को प्रकासित करके भी उनकी सरबादे कालुचना के पात्र बन जाने बाले कभी हैं अग्गे 1964 इस भी में आंगन के पारदवार पर उन्हें साहित अकादमी प्रोस्कार प्राप्त हुआ था ये भी आपको पता है दोस्तों आंगन के पारदवार के लिए मिला था क्या जल्दी से बताओ 1964 में है ना और कितनी नव में कितनी बार के लिए क्या मिला था आपको कमेंट में बताना है है में 1978 में इन्हें दोस्तों कितनी नाव में कितनी बार के लिए एक पुरुसकार मिला था उसका नाम तक ज्यान पीट पुरुसकार ठीक है बाकी इनके भगन दूत इत्यला महरी घास पर छड़बर के रचना इनकी बहुत ही स्रिष्ट रचनाएं मानी जाती है और अंगला क्व क्यों यहां पर आपको मैंने बताया है कि हिंदी साहित का अगर आप कंप्लीट कोर्स पढ़ना चाहते हैं है ना साथ ही लाइब क्लास है रेकॉर्ड़ेट कोर्स हमेशा के साथ यह सा पढ़ना चाहते हैं दोस्तों तो आप कोर्स को जॉइन कर लीजिए एप को डाउनलोड कर लीजिए साथ गीत वर्स किसकी किरती है साथ गीत वर्स किरती के लेका कौन है यह आप से अगर पूछा गया कॉस्चन तो दो सेकंड में आपका उत्तर आना चाहिए और यह साथ गीत वर्स किरती के लेका कौन है यह आप से यहां पर पूछा गया तब आपका बिलकुल स ही हो जाएगा यहां पर थोड़ा सा गंड क्या हो गया दोस्तों कि साथ गीत बर्स के लिए का कुण माने जाते हैं जल्दी से बताईए तो भवानी प्रसाद मिस्र माने जाते हैं कि आपको याद रख लेना है साथ गीत बर्स ठीक है कि धरमबीर भारती जल्दी से बताईए क बहुत सारे लोग हैं दोस्तों जो क्या बता रहे हैं धरमबीर भारती बता रहे हैं कुछ लोग भवानी पर साथ मिस्तर बता रहे हैं तो उत्तर क्या हो जाएगा आपका है ना पटाक से बताना है और आपका बिलकुर सही जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा धरम भारती है ना यहां पर कन्फ्यूज नहीं होना उत्तर यह नंबर बिलको सही हो जाएगा ठीक है साथ गीत बर्स के जो लेकक है वो धरमबीर भारती है ठीक है इसमें कन्फ्यूज नहीं होना क्योंकि बिकल्प नंबर जो एक है वो बिलको सही हो जाता ठीक है बहुत सारे ठीकि सूरज का सात्वा घोड़ा गुनाहों का देउता हैना ग्याराय सपनों का देश प्रारंब वा समापन के द्वारा लिखित ये पिर्शिद्व पन्यास माने जाती हैं ठीक है अब अंगला कोस्चन आपके सामने है निम्ड मैंसे कौन सा कभी तार सब्तक का नहीं है बता गाना है काई के धरम के धरम के गाना है इसलिए धरम वीर भारती साथ गीत गाना है धरम के तो साथ गीत बर से धरम वीर भारती है ना बहुत बढ़िया ठीक है इनको याद करना है निम्ड मैंसे कौन सा कभी तार सब्तक का नहीं है बताइए प्रश्न करमांक आपका 90 का उत सर्मा कौन सा कभी तार सब्तक का नहीं है इसका उत्तर बताना तार सब्तक मतलब क्या होता है दोस्तो तार सब्तक मतलब जिसे प्रथम तार सब्तक नहीं बोला जाता केबल तार यहां कन्प्यूजन होता है अरे बहुत सारे लोग बोलते हैं अरे सर तार सब्तक के कभी यह तो कि केबल जो प्रिथम बाला तार सब्तक है जिसे तार सब्तक के नाम से जाना जाता है उसकी बस बात हो रही है यानि कि आपका उतर है नरेश महता है नरेश महता यानि कि ये नंबर ये नहीं होते ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है है ना अब आपको दोस्तों बतान है कि नरेश महता किस तार सब्तक के कभी माने जाते हैं किस तार सब्तक से संबंदित थे नरेश महता ये उत्तर आपको बताना है जब प्रिथम से संबंदित नहीं थे तो ये किस से संबंदित थे बताइए नरेश महता तार सब्तक के कभी नहीं है बलकि दूसरा सब्तक के कभ भवाणी सकुन करे। सेर नरेरगु धरम करे एना? इसको आपको याद रखे ना कि दोस्तों नरेष महता दुतियतारस अब क्तक के कभी हैं और दुतियतारस अब से क्वाशन पूछा जाता है कि इसमें दोस्तों कौन सी कविट्री हैं दुतियतार सब्तक से संबंद joh कवित्री है वो क्वैन है तो अपनने पढ़ाता हरी भवानी सकुन करे यानि कि सकुनतला मांतौर है ना ये दोस्तों माने जाती है दुतिय सब्तक में और ये दुतिय तार सब्तक में कवित्री है जो की एक्जाम में पूछा जाता है ठीक है तो यहाँ पर आपको याद रखेना है दोस्तों अग्ये मुक्ति बोद प्रभाकरमाचबे नैमी चंद्र जैन गिर्जा कुमार मातोर राम बिला सर्मा और भारत भूशन अग्रबाल ये क्या हैं ये प्रिथम तार सब्तक यानिकी तार स अग्ये मुक्ति बोद है ना अब अंगला क्वेश्चन आपको बताना है कि हरी घास पर छणबर किस रचनाकार की रचना है सरल क्वेश्चन आसान क्वेश्चन है उत्तर क्या हो जाएगा धूमिल नागर जुन अग्ये या फिर मुक्ति बोद प्रश्न किरमांक 91 और 91 में अग्ये आपने सभी आंशर चैन किया हैSर अगर आपने हरी घास पर छणबर पूचा है तो इसका उत्तर हो जाएगा क्या जैसे आप से अगर हम पूछाएं कि आप हरी घास पर छणबर लेट सकते हो बोले अग्ये तो अग्ये यानि किसी नंबर आपका सई है हरी घास पर छड़बर काब रचना की रचना कार अग्ये हैं है ना इनकी अन्य रचनाओं में इंद्र धनों सुरवंदे हुए थे हरी ओ करुणा प्रभा मैं आगन के पारदवार कितनी नाओं में कितनी बार इस सारी की सा स्री नहीं है धरमबीर भारती की आपको बताना है ठेले पर हमालाय आत्म जाई अंधा योग या पर साथ गीत बर्स कौन सी रचना नहीं है सभी लोग लाइक और सेयर जरू करते जाए अपने मित्रों तक एकलास रोज 9 बजे होती है जिन भी सात्यों को दोस्तों क्या करना है जिन भी सात्यों को एडबीसन लेना है वो एडबीसन ले सकते हैं हैना कल लास्ट तारीक है मतलब 31 तारीक तक ये जो आफर चल रहे हैं सभी आफर 31 तारीक तक चलेंगे हैना तो कौन सी रचना धरमबीर भारती की नहीं है ये आप से पूछा गया तो बोले सर आत्म उत्तर लगा देना हैना आत्म जाई कुमर नाराण की रचना मानी जाती है इसको याद रखना आत्म जाई धरम बीर भारती की नहीं बलकि कुमर नाराण की रचना है जबकि अन्य सभी रचनाए धरम बीर भारती की हैं जैसे ठेले पर हमालाए यात्रा बिर्तांत साथ गीत बर्स गीत संग्रे तता अंदायोग ये गीती नाट्ट हैं दोस्तों इनको अपन को याद रखना है ठीक है अब अंगला कोश्चन यहाँ पर आता है अंगला कोश्चन उंगते अनमने जंगल तो आप सभी को बताना है सत्पड़ा की जंगल किसकी रचना है भावानी परसाद मिस्र की समसेर वहादुर कनया लाल मिस्र प्रभाकर गिरजा कुमार माथुर यानि की प्रश्न किरवांक 93 93 में आपको चैन करना है अपने सभी मित्रों तक दोस्तों सभी मित्रों को बताएं जिन को भी हिंदी शायत पढ़ना है है याना जो भी अपना बेसिक कंप्लीट करना चाहते है बहुत अच्छे से ठीक है तो सभी लोग दोस्तों अपने मित्रों को जरूर बताएं और एक कंटीनियू क्यलास जो आपकी चलती हैं चो कभी मिसापकी नहीं होती हैना सत्पुडा के जंगल किसकी रचना है उत्तर हो जाता बोले सर भवानी प्रसाद मिस्त्र है हैना जब आप सत्पुडा के जंगलों में जाओगे तो सबसे पहले भवानी को समरण करोगे क्यों करोगे क्यों कि सत्पुडा के घने जंगल उंग ते अनमने जंग तो दोस्तों, सत्पुढा के घंय जंगलों में जहांपर सेर भी रहते हैं, आप भवाणी को यात करोगे, पहले भवाणी जातो रहे हैं घंय जंगल में, लेकिन समाल लेना है ना, तो भवाणी परसाद मिस्त्र, सत्पुढा के जंगल, ठीक है, काब रचना के रचनाकार गीत फरोस के रचनाकार भवानी प्रिसाद मिस्त्र है लेकिन साथ गीत बर्स है बर्स में साथ गीत गाना है किसके धरम के साथ गीत गाना है तो साथ गीत बर्स धरम बीर भारती, गीत फरोस, गीत फरोस की रचनाकार भवानी प्रसाद मिस्त्र, हैना बानी की दीनता, तूटने का सुक, बुनी हुई रस्ती और खुशबू के सिलालेक, खुशबू के सिलालेक, ये आपको याद रखेना, निम्न मैंसे किस कभी का संब संबंद प्रियोगबाद से नहीं है, किस कभी का नहीं है, प्रियोगबाद से ये आपको चैन करना है, उत्तर आपका राइट क्या हो जाएगा, नागरजुन, अग्ये, मुक्ति बोध या भारत भूशन, अगरबाल, संबंद प्रियोगबाद से नहीं है, तो किसका नहीं ह नागर्जुन को नहीं है नागर्जुन बोले सतरंगे पंकों बाली युगधारा है ना ये दोस्तों आपका जो ये नंबर है नागर्जुन ये आपका ये बिल्कुल शही हो जाएगा ठीक है नागर्जुन दोस्तों ये प्रिगती बादी कभी माने जाते हैं इनका बास्तव के नाम क्या था मैतली में ये किस नाम से लिखते थे एक क्वेस्चन आते हैं आपको पता होनी चाहिए अगर पता है तो कमेंट में पटा-पट से लिख दो आप है ना नागरजुन कभी प्रगति बादी कभी हैं जब कि अन्य सभी ये दोस्तों ये क्या है प्रियोग बादी क अंगला क्वेस्चन आंगन के पार द्वार की रिचनाकार कौन है आंगन के पार द्वार आंगन की अच्छा एक चीज बताना बहुत अच्छे से बताना आपके घर में आंगन होगा आंगन होगा अब आंगन के आंगन में एक द्वार होगा अब आंगन के द्वार आर पार कितनी बार आप निकले दिन में आपको पता रहता क्या बताओ पुलि आंगन के पार द्वार कितने पार कितने द्वार पुलि सर अग्ये पताईए कोई हो आज आप आंगन के कितने पार द्वार निकले कितने पार द्वार निकले तो क्या बोलोगे आप किसी को डाटा नहीं पता कि हम चार बार बाहर गए या आर पार चार बार निकले पुलिसर अग्ये सीधा बोल दो अग्ये तो अग्ये से क्या बनेगा आंगन के पार द्वार ये आपका आंगन है है ना और ये आंगन का द्वार है ये वाला ठीक है अब आंगन के पार द्वार आप कितने बार पुलिसर अग्ये तो सीधा सीधा बोलो ना अग्ये ठीक है इसको आंगन के पारदवार के रिचनाकार सचिदानंद हीरानन बासाइन अग्ये हैना इनकी अंदर रिचनाओं में चिंता भगन दूत इत्तिलम इंदर धनो सरवंदे हुए हरी घास पर छनबर आदी ये मानी जात हिंदी जीवन जी नहीं निकले कोई बात नहीं है हैना इन निम्न मेंसे कौन सा कभी तार सब्तक का नहीं है कि 96 और 96 में आपका बिलकुल सही आंसर हो जाएगा आंसर क्या हो जाएगा कौन सा कभी तार सब्तक का नहीं है फिर ये बार-बार पूछा ही जाता है ये गिली राम की आग्या से तो नियमी मुक्त भारत की प्रभाह से प्रभा करमाचवे गिलिए कहा ना नंहीं blame स्तर्मा से भाव स्तर्मा करें तुर्टीवार्वाम एंवी इस भुनला świe सिरने और धरम करें रगु धरम करें यानिंकि दुटिएं तार सब सब्सक्राइब से संबन दें यह तसे संब्सक्राइब में मैंने ट्रिक बहुत अच्छे से बताई है उसको याद करना है अब अंगला क्वेस्चन है कुमर नाराण किस सब्तक के कभी हैं तार सब्तक के दूसरा सब्तक के तीसरा या फिर चौता तार सब्तक के बताईए अपनने पड़ा था प्रियाग के कुमर केदार है ना प्रियाग के कुमर केदार काय के मद में है याद आप लोगों को की नहीं है बताईए इट्रिक मैंने आपको बताया था दोस्तों है ना और यहां पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा नाइन्टी स्टेबिन में प्रियाग के कुंगर केदार विजय कीर्थी के मद में सरवेश्वर बने है ना तो कुंगर केदार कुंगर केदार और दोस्तों एक कुंगर जो केदार थे और ये तीसरे तारसब तक से संबंदित थे तीसरे सब तक के कभी हैं तीसरा सब तक का प्रकासन 1969 में हुआ था कुंगर नारायन है ना ये आपको याद रखे ना इनकी रचनाओं में दोस्तो इन प्रितीकों के कर गए हैं कूच कभी बासन अधिक घिसने से मुलम्मा छूट जाता है वो परियुक्त पंग्तियां किस कभी की हैं यह उपमान मैले हो गए हैं इसका भी आंसर बताना है तो यह उपमान मैले हो गए हैं देवता इन प्रितीकों के कर गए हैं कूच कभी बास कभी वासन अधिक घिसने से मुलम्मा चूट जाता है वो परयोगत्पंग्तियों की रचनाकार कौन माने जाते हैं कि आपको 98 का अंसर बताना है अनीता जी टिर्की वीडियो में आप एप में जाना एप के कोर्स में जाना और एप में टिर्की वीडियो का फोल्डर बना है ट प्रियोगबाद कंटिन्यू जो अलग-अलग टॉपिक के दिये हैं प्रियोगबाद में जाना बहातार सब तक के कभियों की टिर्क मिल जाएगी और यहाँ पर आपका ये देवता इन प्रितिकों के कर गए हैं कूच ये जो पंक्ति है कि दोस्तों सचिदानंद हीरानंद अग्ये की है यानि कि आपका उत्तर चला जाता है ड की तरफ देव ये उप्मान मेले बिल्कुल एप्मान मेले छूट जाता है उपरियोगत्तिया ये दोस्तों किसकी हैं अग्ये जी की पंक्ति है यrafas kwestion आपको बताना है कि निन मैसे किस देबरित्न पौरान एक चरित्र पौरानेक चरित नचीकेता के माद्यम से कभी अपना मत प्रगट करता है बताईए ब्यक्त करता है यह बताना है तो किस रचना में पौरानेक चरित नचीकेता के माद्यम से वो रचना कौनसी है ये रचना तो कई बार पूछी भी गई है दोस्तों ठीक है ये रचना पूछी भी गई है कि पौराणे कि चरेत नची केता के माद्यम से कभी अपना मत ब्यक्त करता है तो वो रचना कौनसी है है ना वो रचना आपसे पूछी जाती है और वो रचना है दोस्तों कुमर नाराण की और कुमर नाराण की रचना है आत्मे जई है ना आत्मे जई रचना में दोस्तों नची केता के माद्यम से अपना कभी अपना मत ब्यक्त करता है और आत्मे जई रचना की रचनाकार कौन है तो बोले सर कुमर नाराण कुमर लोग बोले सर आत्मे हो चीकेता के माद्यम से अपना मत व्यक्त करते हैं इनको याद रखो निम्न मैं से किन का संबंद सचिदान नहीरन बास साइन अग्ये से है तो ये बताना है अग्ये से बताना किन का संबंद है ये बिकल्प है एक कूट भी आपको दिया है यहाँ पर एक कूट है आत्मे चेतस बिचार कभिता, बाबरा अहेरी, जापानी लोग कथा का रचनात्म को पियोग, बताईए, कौन सी दोस्तों इनका रचनाओं का सम्मंद अग्गे से है, अग्गे से बताओ, किसका है अग्गे से, तो आपको पता है, आत्मे चेतस, अग्गे, बाबरा अहेरी, अग्गे, जापानी लोग कथा का रचनात्म को पियोग, यह भी अग्गे की है, क्यानि कि A, C और D, क्यानि कि यहाँ पर देखा आपने, उत्तर चला जाएगा अपना A, C और D, D नंबर आपका सही हो जाएगा, यहाँ पर देखो, सचिदा अनंद, हीरा अनंद बास्साइन अग्गे, का सम्मंद आत्मे चेतस, चिंता नदी के दीब, हैना बाबरा अहेरी तो दुस्तूर को समर्पित, हैना बाबरा और जापानी लोग कता का रचनात्मा को पियोग, असाद बीना से है, जबकि बिचार कविता से अग्गे का सम्मंद नहीं है, यह आपको पता है, प्रकासन काल की दरश्टी से हरिवन स्राय बच्चन की रचनाओं का सही अनुक्र करना है कि प्रकासन काल की दरश्टी से हरिवन स्राय बच्चन की जो रचनाओं का सही अनुक्रम है, वो क्या सही होगा, हरिवन स्राय बच्चन, इनके बारे में अपन पढ़ते हैं, कि सर अगर हाला बात की बात करोगे, तो हाला बात की प्रबढ़ तक कोन है, हरिवन स्राय तो आप उत्तर क्या लगाते हो जदी से चैन करो और इसका उत्तर आप लोगों ने लगाए इसका उत्तर हम यहाँ पर देखेंगे उत्तर हो जाएगा दोस्तों आपका D नंबर, D नंबर में क्या हो जाएगा निसा नमंतरण, मिलान यामनी, प्रनाय पत्रिका और जाल समेटा जिसमें से सब्से ज़्यादा इनकी जो रचना पूछी जाती है वो पूछी जाती है निसा नमंतरण, कौँछी पूछा जाती है निसा निमंतरन पूछी जाती है ठीक है तो निसा निमंतरन की रचनाकार एंसा भी आता है कि इसकी रचनाकार कौन है तो इसकी रचनाकार है दोस्तो हरीबंस राय बच्चन ठीक है मिला नियामनी मिला नियामनी की रचनाकार कौन है तो हरीबंस राय बच्चन अंगला कौनसी है रगवीर सहाय की कौनसी है पंत की कौनसी है तो बताईए कौनसी है अग्गे की कौनसी है आपको पता है तुरा सा देख लो मन में जिग्यासा पैदा कर लो अग्गे की रचना कौनसी है बच्चन की कौनसी है रगवीर सहाय की कौनसी है सुमित्रानन पंत की रचना क कुंसी है खुरेसी जी चैन करिए और यहां पर जो आपने चैन किया है कूट भी आपको नीचे दिये हैं फिर हम सीधे सीधे यहां पर आते हैं दोस्तों है ना कूट भी आपको पूरा नहीं देख रहा शुमित्रा नंदन पंत की रचना कला और भूरा चांद पता है 1960 में इसे क्या मिल गया था इसे मिल गया था साहित अकादमी प्रोषकार 1960 में ठीक है डीप से का एक इसकी रचना है महादेवी बर्मा की है हैना पहले मैं सन्नाटा बुनता हूँ अग्गे हैना सतरंगनी एक इसकी है बच्चन है ना बोले बच्चन ने सतरंगी होली खेली थी, खेली थी की नहीं खेली थी, बच्चन ने सीडियों पर धूप में रगवीर सहाए, बोले सीडियों पर धूप में क्यों खड़े हैं, बोले हमारी तो रगवीर सहाए करते हैं, तो इसको आपको याद रख लेना है, दोस्तो कि सीडियों पर धूप रगवीर सहाए सतरंगनी सतरंगनी होली खेली किसने बच्चन ने तो बच्चन पहले मैं सननाटा बुनता हूँ अग्गे दीप से का तो पताई है आपको महादेवी बर्मा की है कला और बुड़ा चांद पंत की रचना है ठीक है कि सुमेडित करना है दोस्तों तो इनको अपन सीदे सीदे पढ़ेंगे यहाँ पर आजाओ यह जो प्रस्न है इनको सीदे सीदे यहाँ पर पढ़तेते हैं यह देखो बुद्ध गुप्त पात्र किसका है बुद्ध गुप्त पात्र आकास दीप का है अतुल किसका है दिल्ली में एक मौत हैना कमलेस्तुर की एक कहानी है बोधा से हैं उसने कहा था चंद्रधर सरमा गुलेरी और मालती दोस्तों एक कहानी ग्रेंगरीन की है और अग्गे की कहानी है तो आकास दीप के रचनाकार जैसंकर परसाथ दिल्ली में एक मौत कमलेस्तु ठीक है उसने कहा था चंद्रधर सरमा गुलेरी हैना ग्रेंगरीन मालती की मालती दोस्तों इसके पात रहें अग्गे की रचना तो बुद्ध गुप्त किसके पात रहें आकास दीप के अतुल किसके पात रहें दिल्ली की मौत हैना दिल्ली में एक मौत वो दास हैं उसने कहा ठीक है यही है तो इसको आपको याद रखने है और ग्रेंगीन इसको याद रखना असाद बीना किसकी रचना है असाद बीना की रचनाकार कौन है बिल्कुर सलल क्वेश्चन है असाद बीना आपको बताना है अग्ये मुक्ति बोध नागर जोन या फिर निराला असाद बीन आंसर सही क्या हो जाएगा इसका आंसर जो सही होता है असाद बीना किसकी रचना है उत्तर चला जाता है अग्गे की तरफ अग्गे यानिकी ए नमबर असाद बीना एक लंबी कभीता है जिसकी रचेता है अग्गे एक अग्गन के पारद्वार काब संग्राय में संग्री थे इस किर्टी के लिए अग्ये जी को 1964 इस्वी में दोस्तो क्या मिला था साहित तकादी मिला था क्या किस के लिए मिला था बताईए यहाँ पर दोस्तो इस चार रचना है असाद दिबीना के लिए मिला था या कोई और रचना के लिए मिला था आंगन के पारदवार के लिए मिला था किसके लिए तो बोले सर असाद दिवीना के लिए नहीं आंगन के पारदवार के लिए 1964 में इने साहित अकादी प्रुसकार मिला था हैना 1978 में इने दोस्तों कितनी नाओं में कितनी बार के लिए क्या मिला था नाव में कितनी बार के लिए ज्यान पीट परुसकार मिला था अंगला कुस्च्चन आप से पूचा गया कि ब्रहम राक्षस किसकी कविता है नागरजुन की अग्ए की दिनकर या पिर मुक्ती बोत की बिलकुल अलग से बना देंगे बीडियो ब्रह्म राक्चस किसकी कविता है ये आपको चेहन करनी है ब्रह्म राक्चस के रचनाकार कौन है पटाक से सबी लोग चेहन करेंगे पटापट से आपको बताना है कि दोस्तो ब्रह्म राक्चस के रचनाकार कौन माने जाते हैं और यहाँ पर आपका बिलकुल सही आंसर हो जाता है ब्रह्म राक्चस के मुक्ति बोध की रचना है मुक्ति बोध यानि कि स्री नम्मर ब्रह्म राक्चस कविता के रचनाकार मुक्ति बोध हैं और इनकी अन रचनाय चांद का मोह टेड़ा काट का सपना सतह से उठता आदमी है ना अंधेरे में भूरी भूरी खाक दूल कामाईनी एक पुनर विचार के सभी रचनाय इनकी मान जाती हैं हैना योगधारा इनकी रचना है सतरंगे पंकों बाली हैना प्यासी पत्राई आक हैं तुमने कहा था सालाप की मचलिया पुरानी जूतियों का कोरस इत्यादी इस सभी रचनाय माने जाती हैं नागरजुन की इनको याद रखेंगे अब दोस्तों यहां पर देख पर छडबर बाबरा एहरी अरियो करुणा प्रभा में इंद्र धनो सुर्वंदे हुए थे आगन के पारदवार कितनी नाव में कितनी बार के अग्ये की कृतियां हैं हैना दिनकर की बात करें तो कुरूचेत्र रस्मी रती पुरवसी हुंकार रयनुका संस्कृति के चार धयाय पर सुराम की प्रितीक्छा के दिनकर की कृतियां हैं ठीक है तार सबबक के संपादक कौन थे चार बिकलπό्पैं तार सबब्धक जिनमें दोस्तों हैना साथ कभियों की साथ साथ कभिताए इसमें संकलित होती थी हैना और ये तार सबब्य क्या था कि काब संग रहता दोस्तो तार सब्तक है ना तो ये आपका जो उत्तर हो जाएगा 106 का वो उत्तर है क्या अग्गे तार सब्तक के संपादक कौन है तो अग्गे माने जाती है यानि कि बी नंबर यह ना अग्गे बी नंबर और अग्गे ने दोस्तो आपको पता है सबसे पहले नई कविता सब सब्द का प्रियोग करने बाले जो थे वो अग्ये थे लेकिन प्रियोग बाद सब्द का सबसे पहले प्रियोग किया था किसने नंद दुलारी बाचपही ने पंत को छाया बात का प्रवर्तक माना था ठीक है तार सब्द के संपादक जो हैं अग्ये हैं तार सब्द का प्रका क्या बन तीसरा तार सब्तक 1969 और च्वता सब्तक 1989 तो कुल मिला कि कितने तार सब्तक दोस्तों प्रकासित हुए चार तार सब्तक प्रकासित हुए ठीक है अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं यहां पर प्रश्ने पर आते हैं और यहां पर आ जाते हैं कि किस साहितिकार का मद्ध प्रदेश से है मद्ध प्रदेश से पूछ लिया गया आपका मद्ध प्रदेश से बताईए किसका संबंद है कि उस्तर क्या हो जाएगा धूमेल हरिबंस राय बच्चन है ना मद्ध प्रदेश से आप से पूछा गया और आपको बताना है कि किस साहित कार का सम्मंद मद्ध प्रदेश से है तो यह भवानी प्रदेश से हैं दोस्तों जिनकी अपनने रचनाय पड़ी थी गीत फरोस पड़ी थी इनका जन में दोस्तों होशंगाबाद मद्ध प्रदेश में हुआ था इना दूसरा तार सब्तक कब प्रकासित हुआ दूसरा तार सब्तक बताना है कि कब प्रकासित हुआ 108 का उत्तर दूसरा सब्टक प्रकासित हुआ प्रश्न किरमा के 108 में, 1969, 1959, 1970 या फेρ दूसरा सार्त सब्टक और दूसरा तार सब्टक लगबग सभी डोगों को पता है कि सर, 1943 में प्रथम, 1955 में दुतिये, हैना, 1969 में चत्रतिय और 1989 में चत्वर्थ यानि कि चार तो दूसरा तारस अब तक पूछे गए दोस्तो आत्मत्या के बुर्द ये किसकी रचना है जल्दी से वीडियो में लखो वीडियो को लाइक सेयर करो जिन भी साथियों को एड़्वीशर लेना वो एड़्वीशर ले सकते हैं 31 तारीक ए ओफर जो आपका चलना है दोस्तो 31 तारीक आपका लास्त कल अफर का होली ओफर का है ना उसके बाद दोस्तों आत्मत्या के बुरुद्ध किसकी रचना है एक सो नो का उत्तर और एक सो नो में आपका सही उत्तर है रगवीर सहाई आत्मत्या के बुरुद्ध की रचनाकार एक कई बार कॉस्चन पूछा गया रगवीर सहाई की रचना है सीडियों पर धूप में रगवीर सहाई, है ना हसो हसो जल्दी हसो रगवीर सहाई, लोग भूल गए है, रगवीर सहाई, कुछ पते, कुछ चिठीयां, एक समय था, जब रगवीर सहाई करते थे, इनको भी आपको याद रख दीना है, ठीक है आत्मे जई किसकी किरती है आत्मे जई है ना और अपने आत्मे जई कई बार पढ़ा और एक क्वेस्चन कई बार पूछा गया और पूछा भी जाएगा इसलिए आत्मे जई को तो भूला नहीं है पुरिसर कुमर लोग जो होते हैं कुमारे लोग क्या होते आत्मे ठीक है तो ये नमबर आपका बिल्को सही है आत्म जई है ना आत्म जई काब रचना के प्रचेता कुमर नाराण है अब कुमर नाराण की रचना दोस्तों चक्रवियू है ना जो कुमर लोग होते ना कुमार ये चक्रवियू रचने में पहले नमबर पे आते हैं बोले कहा का तो कुमर लोगों को वला लो परिवेस हम तुम कोई दूसरा नहीं बोले मेरे अलाबा कोई दूसरा नहीं होगा है ना एस सूचते ना तो क्वण दूस आ लोग बाज सिरवा के बहाने कुमर लोग ये आपको याद रखनेना है और जीहा हुजूर मैं गीत बैचता हूँ किसकी पंक्तियां है किसकी पंक्तियां है 111 जीहा हुजूर मैं गीत बैचता हूँ एपंक्तिया किसकी है अग्गे की गिरजा कुमर मातुर की भवानी प्रसाद मिस्तर की या फिर समसीर Бहादुर की जी हाँ हुजूर मैं क्या बैचता हूँ गीत बैचता हूँ ये जो पंक्तियां हैं ये पंक्तियां मानी जाती हैं दोस्तों किसकी है ना ये पंक्तियां हैं भवानी प्रसाद मिस्र जी हाँ हुजूर मैं भवानी के गीत बैचता हूँ आपने देखा होगा भवानी के गीत ग भवानी प्रसाद मिस्री की ये पंक्ती है गीत फरोस चकत है दोख अब कहां पहुँच जाओगे अगर आप भवानी के पास पहुच जाओ तो दुख भी चकत हो जाएगा गांदी पंच सती सत्पुडा के जंगल बुनी हुई रस्ती भवानी के पास जाओ तो आपने देखा पचरंगा धागा वाला बुली सर बुनी हुई रस्ती रखी रहती है धागा बंदो पुरा जाओ है ना सूरच का सातवा घोड़ा एक इसकी रचना है सूरच का सातवा घोड़ा है ना बुली सूरच का सातवा घोड़ा तो अपना धर्म निभा रहा है चांद सूरच के बी गोड़ा किसकी रचना है सूरच का सात्वा घोड़ा तो अपना धर्म निभारा है वो धरम बीर भारत है ना धरम बीर भारती सूरच का सात्वा घोड़ा वो पन्यास विदा की रचना और इसकी रचना कार हैं दोस्तो धरम बीर भारती इनकी रचना ठंडा लोहा कनू प्रिय अब आपको एक कमेंट में उत्तर दिया है कि चांद सूरच के बीरन के किसकी रचना है यह आपको बताना है चांद सूरच के बीरन की रचना कार कुण है इसको आपको कमेंट में लिखना है इसको दोस्तों आपको बताना है इस्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो सेल्प स्टडी किलासे से इस प्रकार से जब आप प्ले स्टोर से करते हैं तो यह आपका वेल जो है आईकन उसम सेल्प स्टडी किलासेस का एप दिखने बाला है ठीक है यह इमेज उसमें डली है यह आईकन यह लोगो उसमें डला है ठीक है अब दोस्तों इसको इंस्टॉल करना है यहां से आप इंस्टॉल करेंगे ठीक है अब इंस्टॉल करेंगे तो बहां पर आपको नंबर जीमेल लंबर मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप रेजिस्टर्ट करके आंगे बढ़ेंगे